मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा है अच्छे होंगे। बिल्कुल तूफान दिल में चल रहा होगा, मचल रहा होगा, और वो ही तूफान आपके पैरों में भी आप ले आए होंगे, क्योंकि इस समय हमारे दिल दिमाग, मतलब एक बार माइंड सेट करना है और उसके बाद वो जो कदम है ना, उन कदमों को घर से बाहर निकालना है और एक्शन करना है। और जो जितना ज्यादा एक्शन करेगा इस समय राइट माइंड सेट के साथ, कि तूफान उसको जिंदगी में कुछ ना कुछ देके जाएगा। कहने को धन वर्षा के पैसे देके जाएगा, कहने को श्रीलंका घूमने का मौका देके जाएगा, ये बस ये तुरंत हमें सामने दिख रहा है। पर सच तो ये है कि जिसने इन सात महीनों का ढंग से फायदा उठा लिया, उसके सात जन्म सेट हो सकते हैं, उसकी सात पीढ़ियां सेट हो सकती हैं। जन्म तो मैं नहीं बता सकती, जन्म अगला जन्म हमें कहाँ मिलेगा, पर सात पीढ़ियां सेट हो सकती हैं। और क्या पता अगर मैंने याद मेरे मुंह से निकला ही है तो कुछ ऐसा हो जाए कि मोक्ष को ही प्राप्त होकर के जाओ तो जन्म ही जन्म सेट है। मतलब जिस पर्पस से आए हैं ना इस मानव योनि में, कम से कम वो पर्पस तो सर्व हो जाएगा अगर हमने इन सात महीनों को ढंग से जी लिया तो। तो आइए चलिए, मुझे पता है तूफान आया हुआ है, हर कोई उस तूफान में जो है हिचकोले खा रहा है, उस तूफान का सहारा लेकर के सही दिशा में आगे बढ़ रहा है। तो एक बार छोटा सा रिवीजन तूफान का कराऊंगी और फिर उसके बाद Toofani Skills क्या जरूरी है। क्या होता है जब इस तरीके का कोई प्रमोशन आता है ना, इतना ज्यादा ओवरवेलमिंग होता है, इतना एक्साइटमेंट क्रिएट कर देता है, तो कभी कभी हम बौरा से जाते हैं कि अरे यार आ, क्या करें क्या नहीं करें, ये करें कि ये करें, कहाँ से शुरू करें। सबसे बड़ा परेशानी होती है कहाँ से शुरू करें। तो हमें उस समय ना दिल में तूफान चल रहा हो और दिमाग बिल्कुल शांत हो और है ना ठहराव हो, ठहरे हुए सधे हुए कदमों से जानते समझते कि कोई कंफ्यूजन नहीं है, मैं मेरे माइंड में बिल्कुल क्लियर हूं और जो मैं कर रहा हूं वो ही करके मैं इस तूफान को ही, तूफानी बाजी को जीतूंगा। तो वो क्या है, वो क्या चीजें हैं जो हमें इस पीरियड में करनी है, क्या सीखना है, कौन सी स्किल है जो कि इस पीरियड में जितनी जल्दी हम सीखेंगे, जितनी जल्दी उनको प्रैक्टिस करेंगे, जितनी ज्यादा उनको प्रैक्टिस करेंगे, उतना हमें अच्छे रिजल्ट मिलेगा। ये बातचीत आज मैं करने वाली हूँ। तो तूफान तो मैं वर्बली ऐसे ही बताने वाली हूँ। सबसे पहले चार पिलर्स पे तूफान खड़ा है हमारा, और मोदी ने कंप्लीट पुल और पुश इस Toofani Promotion में लगाया है। जो बिल्कुल बेस लोग के लोग हैं हमारे, हमारा जो बिल्कुल जिसको कौन है जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है, या सात परसेंट, दस परसेंट, तेरह percent, sixteen percenter, fifteen percenter, NQDs, जो हमारे बेस लेवल के जो लोग हैं, कंसल्टेंट्स हैं, उनके लिए प्रमोशन लाया है कंपनी जिसका नाम है धनवर्षा। धनवर्षा में कोई भी व्यक्ति जो अभी डायरेक्टर से नीचे है वो एलिजिबल है। बेस मंथ जो हमारा है वो डेफिनेटली मार्च है। करना क्या है हमको, बेस मंथ के हिसाब से आपको आपका लेवल डिसाइड करना है और फिर जो भी व्यक्ति अपने खुद का सौ पीवी करेगा, सौ पीवी यानी कि सत्ताईस सौ बीवी, सत्ताईस सौ बीवी मतलब डिपेंडिंग कौन से प्रोडक्ट लेते हो, हाई बीवी प्रोडक्ट है, लो बीवी प्रोडक्ट है, पांच छह हजार सात हजार रुपए का सामान आप अपना सौ पीवी करते हो और अपनी चार लेग से, चाहे वो लेग पुरानी हो चाहे वो नई हो, चाहे लेग में ऊपर वाला व्यक्ति करे या उसके नीचे के नीचे नीचे के नीचे कोई वाला व्यक्ति करे, और उस लेग में पूरी लेग में मिला करके अगर एक लेग में चार हजार बीवी हो जाता है, और ऐसी ही अगर आप चार लेग नई पुरानी कोई भी इस अप्रैल मंथ में डेवलप कर लेते हो, किसी भी महीने में, इस क्वालिफिकेशन पीरियड में पांच महीने में कभी भी आप डेवलप करते हो, आपको चार लेग डेवलप करके खुद के सौ बीवी करने पर एक हजार रुपया मिलेगा। मान लीजिए आपने इस महीने नहीं किया, अगले महीने कर लिया तो अगले महीने एक हजार रुपया मिलेगा, उसके अगले महीने कर लिया तो उसके अगले महीने एक हजार रुपया मिलेगा। पांच महीने में से चार महीने आपको रिवॉर्ड मिलेगा। फर्स्ट टाइम जब क्वालिफाई करोगे ये करके तो हजार रुपया, सेकंड टाइम सेम काम किया, उन्हीं लेग से आपने सेम बिजनेस मेंटेन करा लिया, आपको डेढ़ हजार मिलेगा। थर्ड टाइम करा लिया दो हजार मिलेगा, फोर्थ टाइम करा लिया आपको तीन हजार रुपया मिलेगा धन वर्षा में। और जो न्यू ज्वाइन है, चाहे वो अप्रैल में ज्वाइन करें चाहे मई में ज्वाइन करें, जब भी ज्वाइन करोगे, जिस महीने आप ज्वाइन करोगे उस ही महीने अगर आप ये क्वालिफाई करना चाहते हो तो आपको चार लेग की जरूरत नहीं है। आप दो लेग चार चार हजार बीवी की कराओ, खुद का जो है हंड्रेड बीवी करो, हंड्रेड पीवी करो, और आप जो है इस धन वर्षा के लिए क्वालिफाई हो जाते हो। पहले महीने के लिए आपका है ना आपको रिलैक्सेशन है, दूसरे महीने से आपको भी वही चार लेग से चार चार हजार बीवी कराना है। तो ये तो हुआ एक हजार, दो हजार, तीन हजार रुपए का पुश। और आपको पता है कितना इंपॉर्टेंट है। मेरा पहला चेक नाइन्थ मंथ में आया था बिजनेस ज्वाइन करने के, वो भी वन सिक्सटी सेवन रुपीज का था, पर उसने मुझे कितनी ताकत दी थी मैं आपको बता नहीं सकती। मुझे ये समझ में आया था कि सदियों से मेरे दादा दादी पापा मम्मी सब है ना सामान खरीद रहे हैं, किसी को कोई चेक नहीं मिला, और अगर मुझे वन सिक्सटी सेवन रुपीज का चेक मिल गया है तो उसके आगे तो जीरो ही जीरो जीरो तो लगाने, अब तरीका तो समझ में आ गया है। तो वही आपके साथ होगा। जो मोटिवेशन मुझे नाइन्थ मंथ में वन सिक्सटी सेवन रुपीज के साथ मिला था, आप सोचो वही मोटिवेशन आपको अब मिलता है, और वो भी थाउजेंड प्लस, क्योंकि मोदी केयर का चेक जो नॉर्मल चेक आता है वो अलग, और फिर ये हजार रुपए, डेढ़ हजार, दो हजार, तीन हजार ये एक्स्ट्रा मिलेगा। तो वो अगर आपने उस पैसे की इंपॉर्टेंस को समझाना कि भैया हाँ आज तक कभी मैंने दुकानों से सामान खरीदा मुझे कुछ नहीं मिला, यहाँ ये मिला है तो अब तो मुझे बस जीरो और लगाने हैं। और अगर आपने उस हजार दो हजार रुपए को सीरियसली ले लिया, तीन हजार रुपए को सीरियसली ले लिया दोस्तों, तो जो बेसिक बिहेवियर करके आपका दस हजार का चेक सेट होगा, एक लाख का सेट होगा, पांच लाख का सेट होगा, दस लाख का चेक सेट होगा, वो सारे के सारे जो बड़े बड़े चेक्स हैं वो इसी काम को करके होंगे। और इस काम को करने के लिए, छोटे से टर्नओवर को करने के लिए हमें इतना सारा रिवॉर्ड मिल रहा है। तो लक्ष्मी तो लक्ष्मी होती है, हजार रुपए में भी लक्ष्मी होती है और दस लाख रुपए में भी लक्ष्मी होती है। जो दस हजार रुपए की कदर नहीं करते उनको दस लाख रुपया भी नहीं मिलता। तो धन वर्षा को बहुत सीरियसली लीजिए, खुद भी इसमें क्वालिफाई कीजिए, लोगों से बात कीजिए, जिस किसी को इस बिजनेस प्लान के बारे में बताते हैं उसको धन वर्षा के बारे में बताइए। जो दूसरा पिलर तूफान का है, जो दूसरी लहर क्रिएट हो रही है, जो सबसे बड़ी लहर क्रिएट कर रहा है, वो है श्रीलंका का ट्रिप। मैं आपको बता दूं, बल्कि मैं आपसे पूछती हूँ, आप में से कितने लोग बारात में गए हो? शादी में कभी बारात में, वो नाचते नाचते जाते हैं ना, क्या मेरा यार बना है दूल्हा, और इस टाइप के गाने गाते गाते हम लोग जाते हैं, बारात में जाते हैं। मेरे बेटे की अभी शादी हुई थी तो रोल्स रॉयस में बारात निकाली थी, एलईडी बारात थी उसकी। वो है ना, लड़के हम लोगों ने, हमने आर्टिस्ट रखे थे, डांसर्स रखे थे, जो होवर बोर्ड एलईडी लगी हुई थी और उस पर होवर बोर्ड पे डांस करते हुए चारों ओर बारात के साथ चल रहे थे। डीजे वैन थी, बड़ा मजा आया था। बारात में आप लोग भी गए होंगे, बाराती बन के जाना है। मोदी केयर फॉरेन ट्रिप पे ना आपको बाराती बना के लेकर के चलता है। पासपोर्ट आपको डेफिनेटली है ना अपना बनाना है, एयरपोर्ट आपको पहुंचना है, जिस एयरपोर्ट पे आपको कहा जाए, इंडिया के किसी भी एयरपोर्ट पे जो आपके घर के नियरेस्ट होता है उस एयरपोर्ट पे आपको बुलाया जाता है, वो आपको करना होगा। उसके बाद से समझ लो बारात शुरू। अच्छे से अच्छे होटल में ठहराता है, खूब अच्छी जगह ठहराता है, खूब अच्छा घुमाता है, फिराता है, मस्ती कराता है, और it's so amazing, I can't tell you friends. Modicare की फॉरेन ट्रिप्स मतलब ड्रीम कम ट्रू होते हैं। और इस बार तो श्रीलंका, क्योंकि श्रीलंका में बीच में इकोनॉमी डाउन हुई थी तो इन लोगों ने टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए इतने सारे अट्रैक्शन इसमें खोल दिए हैं। आई कांट टेल यू, वहाँ के बीचेस अच्छे हैं, वहाँ के बॉटनिकल गार्डन अच्छे हैं, वहाँ की जो एलिफेंट सफारीज, जो हाथियों को वहाँ पे खाना वाना खिलाते हैं, बहुत कुछ एलिफेंट रिजॉर्ट वहाँ पे बने हुए, हर चीज वहाँ की एक क्लास है। और फिर जब ये अचीव करके जाते हैं ना, उसका तो मजा ही अलग है। मैं एक बात बता दूं, अगर अभी आपने अभी अभी भी बिजनेस को ज्वाइन किया है तो आपको इस सपने को ना पूरा जी जान लगा के पुश करना चाहिए, क्योंकि सक्सेस को बेच करके बड़ी सक्सेस पाना आसान होता है। हम जब शुरू करते हैं ना बिजनेस, लोग हमसे पूछते हैं अच्छा बिजनेस ठीक है, तुम कितना कमा रहे हो? हम कहते हैं हाँ हाँ अभी तो मैंने ज्वाइन नहीं किया, बताती हूँ। जैसे आप किसी एक फॉरेन ट्रिप में क्वालिफाई भी होने लगते हो ना, पहला महीना ही किया ना, कोई पूछता है आप कितना कमाते हो, कि अभी तो मैंने शुरू किया है पर श्रीलंका तो मैं जा रही हूँ। ओहो, जैसे ये बोला ना तो अगले का ऐसा थूक गटकता है अगला, गारंटेड कि अच्छा भैया इसका तो हो गया। फिर आपको एक डिफरेंट रिस्पेक्ट मिलती है, फिर आपको एक डिफरेंट नजरिए से देखा जाता है। तो श्रीलंका हर कोई क्वालिफाई कर सकता है, कम से कम दस बारह हजार लोग जाने वाले हैं। अब वो दस बारह हजार लोगों में से किसी के पंख नहीं होंगे, किसी के पूंछ नहीं होगी, किसी के सींग नहीं होंगे, वो सब हम जैसे ही होंगे और सब इसी बिजनेस को करके इसी पीरियड के अंदर अंदर क्वालिफाई होकर के श्रीलंका जाएंगे। तरीका बिल्कुल सिंपल है, कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको कलेक्ट करने हैं। इसका जो पीरियड है वो सात महीने का है, अप्रैल से लेकर के अक्टूबर तक का है। आपको आपका जो बेस मंथ है वो मार्च को माना गया है और जिस लेवल पे आप मार्च में थे उस हिसाब से पॉइंट्स की एक टेबल दी गई है कि अगर आप न्यू ज्वाइनी जीरो परसेंटर से लेके न्यू ज्वाइनी से लेके फिफ्टीन परसेंट तक है तो आपको चौदह पॉइंट कलेक्ट करने हैं, अगर आप एनक्यूडी हैं तो आपको चौदह पॉइंट कलेक्ट करने हैं। इस तरीके से एक लिस्ट दी गई है कि हाँ किसको क्या करना है। प्लेटिनम को नाइन पॉइंट्स ही करने हैं। और फिर पॉइंट्स कलेक्ट कैसे होंगे, सिंपल सा है। अभी मान लीजिए अप्रैल मंथ में आपने अपना लेवल मेंटेन किया, लेवल मेंटेन करने पर एक पॉइंट है। इन सात मंथ के पीरियड में जिस भी महीने आप अपना लेवल मेंटेन करोगे जो आपका मार्च में था तो एक पॉइंट मिलेगा।
और अगर आपने जंप कर लिया तो दो पॉइंट मिलेगा। अपना लेवल अगर जंप कर लिया, डबल जंप कर लिया तो तीन पॉइंट मिलेंगे। तो इस तरीके से जिस भी लेवल पे अभी आप हो, अगर अभी आप डायरेक्टर हो, मार्च में आप डायरेक्टर थे, तो भैया ठान लो कि अप्रैल में सीनियर डायरेक्टर जाना है। सीनियर डायरेक्टर जाते ही दो पॉइंट मिलेंगे, सात महीने अपना सीनियर डायरेक्टर मेंटेन करो, आठवें महीने श्रीलंका क्वालिफाई, सिंपल। तो इट्स सो इजी कि जो आप कर ही रहे थे, अगर ये नहीं भी आता, श्रीलंका नहीं भी आता, तो भी आप कोशिश तो कर ही रहे थे ना कि आज डायरेक्टर हूँ, डायरेक्टर से मुझे सीनियर डायरेक्टर जाना है। हमारा बिजनेस ये है कि खुद डायरेक्टर बन गए तो अपने नीचे अब डायरेक्टर बनाओ, जितने ज्यादा डायरेक्टर बनाते जाओगे उतने अचीव करते जाओगे। यही काम करके चेक आता है, यही काम करके कार आती है, यही काम करके घर आता है, और यही काम करके साल की एक फॉरेन ट्रिप तो आती ही है। ये एक दूसरी फॉरेन ट्रिप भी वही काम करके आ रही है, पर बस वो सेंस ऑफ अर्जेंसी के साथ आ रही है कि अच्छा जीवन भर में दस साल बाद डायरेक्ट सीनियर डायरेक्टर बन जाएंगे, नहीं अभी बनना है, तुरंत करना है। और जितने भी एनक्यूडीज हैं उनके लिए तो दो महीने का अर्ली बर्ड प्रमोशन भी है। आप एनक्यूडी होते हो, न्यू नॉन क्वालिफाइंग डायरेक्टर, यानी आप डायरेक्टर कभी थे पर मार्च में आप मेंटेन नहीं कर रहे थे, मार्च में आपका एनक्यूडी था, कोई बात नहीं। आप अगर डायरेक्टर बनते हो, डायरेक्टर मेंटेन भी करते हो ना, आपको दो पॉइंट मिल जाते हैं। अगर आप सीनियर डायरेक्टर बन जाते हो तो, तो आपको तीन पॉइंट मिल जाते हैं। सेम चीज मई में भी होती है, मई में आपको डायरेक्टर बनने पे दो पॉइंट, सीनियर डायरेक्टर बनने पे तीन पॉइंट मिलेंगे। उसके बाद फिर जैसा सबके साथ है कि डायरेक्टर बनोगे तो एक पॉइंट मिलेगा। इस तरीके से आपको टोटल अपने चौदह पॉइंट कलेक्ट करने हैं। तो सबको करना क्या है, अपना लेवल जंप करना है। और जितने भी एनक्यूडीज हैं सबको हर हाल में इस महीने डायरेक्टर कर लेना है, भले दिन कम है पर कोई फर्क नहीं पड़ता, थोड़ा ज्यादा एक्शन कर लोगे पांच सात दिन बाद फिर एक तारीख को दो तारीख को जरा गहरी नींद सो लेना। अभी तो किसी भी तरह से साम दाम दंड भेद लग जाओ कि हाँ जी कैसे मैं डायरेक्टर लेवल अचीव करूंगा। और जितने भी तेरह परसेंटर है, पंद्रह परसेंटर है, दस परसेंटर है, पुश करिए अपने आप को, डायरेक्टर बनिए। डायरेक्टर बनते ही आपको दो पॉइंट मिलेंगे, फिर बस डायरेक्टर मेंटेन भी सात महीने किया ना तो श्रीलंका चले जाओगे। और फिर पहले ही महीने क्वालिफाई करते ही आप दुनिया को कहने लग सकते हो मैं श्रीलंका क्वालिफाई कर रहा हूं, मैं श्रीलंका क्वालिफाई कर रहा हूं। अपनी सक्सेस को बेच बेच करके इन्हीं सातों महीनों में आप एक क्या, आप दो दो तीन तीन लेवल भी जंप कर सकते हो। सारा खेल सक्सेस को बेचने का है, जो कि हम आपको लगातार सिखाते जाएंगे। दोस्तों हमारा काम ही यह है कि जब कंपनी इस तरीके का कोई प्रमोशन लाती है, हमें पता है कि हाँ दिल तो सबका बागी हो गया है, सबको श्रीलंका ही जाना है, तो उस समय हम आपके उस मोटिवेशन को कंस्ट्रक्टिव होने में मदद करते हैं, उसको एक्शन में कन्वर्ट करने के लिए मदद करते हैं। तो इन सात महीनों में श्रीलंका तो चले ही जाओगे, साथ ही पच्चीस पचास हजार रुपया लाख रुपए का चेक सेट हो जाए तो क्या कोई बुराई है, क्या कोई दिक्कत है? आज हम श्रीलंका के लिए किसी का मुंह देख रहे हैं कि अच्छा मुझे क्वालिफाई होना है, कल ऐसी हालत हो जाए कि अच्छा चलो घड़ी लेकर के आनी है, स्विट्जरलैंड जाकर के आते हैं अपने खर्चे पे, ऐसा दिन देख लिया तो कोई ना मतलब जीवन बुरा नहीं निकलेगा, अच्छा निकलेगा। तो बस मेहनत करनी है, कंपनी भी सब कुछ करेगी। देखिए आजकल सारे एमएससीज में इतने सारे प्रोग्राम हो रहे हैं, इतना कुछ हो रहा है। कंपनी अब एक प्रमोशन लाती है ना तो उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए बहुत कुछ करती है।
हमें उस समय वो बहती गंगा में हमें भी हाथ धो लेना है। इस समय घुस जाना है, सोचे बिना कौन क्वालिफाई करेगा, कौन क्वालिफाई नहीं करेगा, कोई छूट तो नहीं जाऊँगी, मैं कहीं रह तो नहीं जाऊँगी। इस समय ऐसी बातें नहीं सोचनी है। इस समय तो जो माहौल बन रहा है, उस माहौल का पूरा पूरा फ़ायदा उठाओ और खाली श्रीलंका ही नहीं, याद रखो, श्रीलंका से ही आप न्यूजीलैंड जाने वाले हो, श्रीलंका से ही आप स्विट्जरलैंड जाने वाले हो तो आपको डेफिनेटली इस पूरे प्रमोशन का फ़ायदा उठाना है। फिर है लीडरशिप क्लब, दो करोड़ का लीडरशिप क्लब बोनस पूल है, उसमें पार्टिसिपेट करने का सिंपल सा तरीका है, डायमंड्स एंड अबो उसमें क्वालिफाई कर सकते हैं। जो न्यू ज्वाइनी भी है वो डायमंड बन के भी क्वालिफाई कर सकते हैं। जो भी व्यक्ति अप्रैल ऑनवर्ड्स इसको है ना अपने डायमंड लेवल को मेंटेन करेगा, डायमंड प्लस लेवल को, उसके लिए प्रमोशन है। सिंपल है, अगर आप लेवल जंप करते हो आपको एक पॉइंट मिलता है। अगर आप अपने नीचे एक भी एलपीबी लेग ग्रो कराते हो आपको एक पॉइंट मिलता है। और अगर आप GRDD हो, आप लेवल मेंटेन ही कर सकते हो क्योंकि ऊपर का तो ये लेवल नहीं है, लेवल मेंटेन भी करते हो एक पॉइंट मिलता है, और आप एक भी एलपीबी लेग ग्रो कराते हो तो आपको दो पॉइंट मिलते हैं। और जितने भी ज्यादा पॉइंट कलेक्ट करोगे, जितने भी लोगों ने पॉइंट इकट्ठे किए हैं, उन सबका एक क्लब पूल बनेगा और उसमें जो ये दो करोड़ रुपया है वो उनमें आपस में प्रोराटा बेसिस पे बांट दिया जाएगा। सिंपल सी बात है। तो जितने भी director, senior director, ED, SED, platinum है, उन सबका एक टारगेट होना चाहिए कि चार मंथ का प्रमोशन है, चौथे महीने के अंदर अंदर हमको डायमंड में घुसना है। एक बार तो ये दो करोड़ में से अपनी हिस्सेदारी लेकर के देखनी है, देखें तो सही, ये जो एक्स्ट्रा मनी आता है। मैं आपको एक बात बताऊं, मेरा बहुत बिलीफ है कि लक्ष्मी के पीछे जो पड़ता है ना, लक्ष्मी उसके पीछे पड़ती है, पर सही तरीके से, मतलब ऐसे लक्ष्मी आ सकती है पर हम उसके लिए सीरियस नहीं हुए तो फिर लक्ष्मी कहती है तुम्हें मेरी कदर नहीं, मुझे तुम्हारी कदर नहीं। हमें अगर लक्ष्मी की पूरी पूरी कदर होती है ना कि अच्छा भैया ये आ रही है, ये एक्स्ट्रा मनी मैं कमा सकता हूँ, ये एक्स्ट्रा पैसे मुझे मिल रहा है, तो कोई बात नहीं, इस बार दिवाली मैं ज्यादा जोर शोर से मनाऊंगा, इस बार दिवाली पे दस हजार पटाखों की लड़ी चलाऊंगा, इस बार दिवाली पर अपनी बीवी को ये सोने का लेकर के दूंगा, कुछ भी आप डिसाइड कर सकते हैं। और आप लीडरशिप क्लब में जो है वो पार्टिसिपेट करने के लिए डायमंड बनने को राजी हो जाएंगे, फिर तो बहुत कुछ होता चला जाएगा आगे। तो फिर मतलब दिवाली तो रोज ही हो सकती है, किसी उसके लिए किसी प्रमोशन को देखना नहीं पड़ेगा, बट इस समय इस चीज को सीरियसली लेना है। और चौथा यह है कि जो हमारा एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है उसका बिजनेस वॉल्यूम बढ़ा दिया गया है। इसका 45% था 50 कर दिया गया, जिनका 50 था उनका 60 कर दिया गया। कंपनी ने सिंबॉलिकली ये बताया है कि अच्छा भैया एक्टिविटी का सीजन आया है, पेड़ों पर पैसा उगाया जा सकता है, हम बाकी भी प्रोडक्ट पे प्रोडक्ट हम लाते जा रहे हैं, लाते जाएंगे, आप लोग सीरियस हो जाइए, आप इस प्रमोशन का पूरा पूरा फायदा उठाइए। ये है कुल मिला के तूफान। हमें एक सिनर्जी क्रिएट करनी है, नीचे से धन वर्षा, धन वर्षा, धन वर्षा, धन वर्षा। आप एक धन, दो धन वर्षा का क्वालिफाई निकालते हो ना तो डायरेक्टर हो जाते हो। अगर आप एक धन वर्षा क्वालिफाई निकालते हो, साइड में अपना दो तीन हजार करते हो, किसी एक आध लोगों से मिलकर दो तीन हजार करा लेते हो, आप एक डायरेक्टर आपकी लेग मेंटेन्ड है, आप सीनियर डायरेक्टर हो जाते हो।
आप छह किसी एक लेग में छह धन वर्षा क्वालिफाइड निकाल लेते हो तो वो लेग एलपी भी लेग हो जाती है। तो जो हमारी करेंसी है वो धन वर्षा है। धन वर्षा हमारी करेंसी है, दूसरी करेंसी हमारी डायरेक्टर लेवल है और तीसरी करेंसी हमारी डायमंड डायरेक्टर लेवल है। इन पे फोकस करो और आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे बढ़ो। अब फोकस तो कर लिया, डिक्लेयर भी कर दिया। अब क्या करना है, मैं एक पीपीटी के थ्रू आपको शेयर कर रही हूँ कि कैसे आपको किन स्किल्स पर फोकस करना है, किसी भी तरीके से कंफ्यूज नहीं होना है। Just can you see this? बहुत बढ़िया, आप लोगों को दिखाई दे रहा है होपफुली।
Yes ma'am.
हाँ जी, तो हम बात कर रहे हैं कि, कि अब कंफ्यूज नहीं होना है कि क्या करें क्या नहीं करें। हमें ये नहीं सोचना है कि मोटिवेशन हो गया पर अब कुछ नया नहीं करना है, हमें वापस बैक टू बेसिक ही जाना है। तो आइए चलते हैं सिक्स Essential Skills पे बात करते हैं कि हमें क्या क्या करना है। ये छह स्किल है जिन पे फोकस करना है। प्रमोशन कोई भी आए, मैं आपको बताऊं, मेरी 28 साल के मोदी केयर कैरियर में मोदी केयर कम से कम 50 प्रमोशन तो लाया होगा, 50। तो कभी भी एक तो कोई भी प्रमोशन आता है ना, तो ऐसे नहीं सोचना है अरे इस प्रमोशन में तो लगता है हमारा कुछ होगा नहीं, ये तो हमारे हाथ से गया, अब अगली बार देखेंगे, कभी नहीं सोचना। क्योंकि अगर ये जो प्रमोशन आया है, इस प्रमोशन में अपनी जी जान लगाएंगे, क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा छोड़ो, अगले प्रमोशन की तैयारी जरूर हो जाएगी। तो प्रमोशन तो मोदी केयर में आते ही रहते हैं, वो तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। हमें प्रमोशन जब आ रहा है, थोड़ी गर्मी चढ़ी है, बिल्कुल मोमेंटम आया हुआ है, पर्सनल मोमेंटम हमारा ऑन है, टीम का पर्सनल मोमेंटम ऑन है, टीम का टीम का कमिटमेंट लेवल हाई है, टीम का एक्शन लेवल हाई है, वो सही समय है लोगों को सही चीज सिखाने का, इस समय लोगों को स्किल देने का। वो जो उस समय जो गर्मी में होता है ना, वो उस उस समय हर गोटी फिट बैठती है, पता नहीं कायनात साथ दे रही होती है, क्या हो रहा होता है। जब हमें गर्मी चढ़ी होती है तो हर तरफ जहां हम हाथ डालते हैं वहीं चीजें अच्छे रिजल्ट देने लगती हैं। तो ये छह Essential स्किल है, ड्रीमिंग है, शेयरिंग एंड सेलिंग है, लिस्ट मेकिंग है, इनवाइटिंग है, प्रेजेंटेशन है और लीडरशिप डेवलपमेंट है। इन छह की छह स्किल पर अपने को तैयार करो, अपनी टीम के ज्यादा से ज्यादा लोगों को तैयार करो। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, आज आप अभी पहले महीने पे बैठे हो, अभी अभी एक हफ्ता पूरा नहीं हुआ तूफान को आए हुए। इस तूफान के शुरुआत में लिस्ट बनाओ कि भैया कितने लोग हैं जो छह इन स्किल्स में ट्रेंड हैं आपकी टीम में, कितने लोग हैं जो ये छह स्किल पर फोकस करते हैं, कितने लोग हैं ये छह, छह काम अच्छे से कर रहे हैं। मान लो जस्ट फॉर एग्जाम्पल अभी आपके टीम में दस लोग हैं, आपकी कोशिश ये होनी चाहिए सातवां महीना खत्म होते होते तक आपकी टीम में इन स्किल्स के मास्टर छह दस से पचास हो जाए।
और ये किसी ना किसी तूफान के सहारे से ही किया जा सकता है, इस समय के मोमेंटम के साथ ही किया जा सकता है। आप मानते हो ना, एक समुंदर जब शांत होता है तो किनारे पे धीमी लहरें आती हैं, जब तूफान में तूफान आया हुआ होता है समुंदर में तो किनारे पे तेजी से लहर जा रही होती है, तो किनारे लगना स्पीड से पॉसिबल हो जाता है जब कोई तूफान आया होता है। तो ये छहों की छहों स्किल्स आप नोट कीजिए, ये पीपीटी भी हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज देंगे आपके, आप आसानी से इनके थ्रू जो है आ, खुद के खुद को भी ट्रेन कर सकते हैं, अपनी टीम को भी ट्रेन कर सकते हैं। आइए पहले पे चलते हैं, पहली ड्रीमिंग। सबसे पहले सपना देखना एक आर्ट है, और बिलीव मी, जिस भी टीम में, बिलीव मी मेरे वर्ड्स, जिस भी टीम में पंद्रह से बीस लोग सपने देखने वाले होते हैं ना, जिनको ये वाला आर्ट आ जाता है ना, वो एलपीबी लेग होती है। यानी हमें लाखों लोग नहीं चाहिए, आप चार तीन एलपीबी लेग बना लेते हो ना, एक लाख रुपए का चेक आ जाता है, और एक एलपीबी लेग में पंद्रह ही ड्रीमर चाहिए। तो हमें कुल मिला के लाख रुपया कमाने के लिए पैंतालीस लोग ही चाहिए सपने देखने वाले, तीन अलग अलग टीम में, दैट्स इट. कुल मिला के पचास ड्रीमर। पर वो शुरुआत खुद से होती है कि हाँ, हम इस पर अपनी टीम को काम करना सिखाते हैं, हम खुद इस पर काम करते हैं, हम इस पर टाइम इन्वेस्ट करते हैं, हम इस पर अपना फोकस करते हैं। तो सबसे पहले जो ये आर्ट है, मैं बहुत सिखाती रहती हूँ आपको, मेरे सारे फंडे मैंने सिखाए हुए हैं, पर आप लोग प्रैक्टिस करते हो या इसको टाल देते हो कि अच्छा चलो आगे जाकर के देखेंगे, वो मुझे पता नहीं है। तो मैं फिर से आपका रिविजन करा रही हूँ कि भैया ड्रीमिंग की स्किल को सीखो, सीख आ चुका है पर प्रैक्टिस करो, फेथ के साथ प्रैक्टिस करो। ये पहला पॉइंट है, डेयर टू डिसाइड। डिसाइड करो आपको क्या चाहिए। अब तूफान आया है, श्रीलंका जाना है कि नहीं जाना है? जाओगे तो येलो कलर का सूटकेस लेके जाओगे, ब्लैक कलर का सूटकेस लेके जाओगे, पर्पल कलर का सूटकेस लेके जाओगे। वहां पे व्हाइट कलर की ड्रेस पहनोगे या ब्लैक कलर की ड्रेस पहनोगे? वहां पे जब गाला डिनर होगा तब आपने कान में कौन से झुमके पहन रखे होंगे? डायमंड पहना हुआ होगा, कलरफुल पहना होगा, स्टोन पहना होगा, चांदी का कुछ फैशनेबल ज्वेलरी पहनी होगी। जो कुछ भी आप उस समय श्रीलंका में अपने आप को जब देखते हो तो डिसाइड करो कौन सी कार खरीदोगे, उस कार का कलर क्या होगा, कौन सी ब्रांड होगी, उसके अंदर के सीट के कवर कैसे होंगे, उस पे वो शिरडी के साईं बाबा की फोटो लगाओगे या उस पे वो गर्दन हिलाने वाला गुड्डा लगाओगे या उस पे वो जीसस क्राइस्ट वाला क्रॉस लगाओगे, आपकी चॉइस है। उसमें परफ्यूम लगाओगे नहीं लगाओगे, वो डेयर टू डिसाइड, हिम्मत करो बड़ा सोचने की। आज आपके पास फोर व्हीलर है तो और बड़ा कार लेने की सोचो, नहीं है तो कार खरीदने की सोचो। आज आपके पास छोटा सा घर है, किराए का घर है, बड़ा घर लेने की सोचो। आप, आप आज आपका बच्चा आपके नापसंद के स्कूल में पढ़ता है, कल वो पसंद के स्कूल में पढ़ेगा। अभी तक आपने पासपोर्ट भी नहीं बनवाया है पर पच्चीस देश घूम करके आओगे। मैंने जब पासपोर्ट भी नहीं बनवाया था और मुझे पता चला था कि मोदी केयर हर साल फॉरेन ट्रिप लेके जाता है, तब मैंने कहीं पढ़ा कि एक कोई ट्रेवलर्स क्लब है, जब आपके पासपोर्ट पर सौ देशों का वीजा लग जाता है तो आप उस ट्रेवलर्स क्लब के मेंबर बनते हो। जब मेरा पासपोर्ट भी नहीं था तब मैंने कहना शुरू किया था, मेरे को ट्रेवलर्स क्लब का मेंबर बनना है, मेरे को ट्रेवलर्स क्लब का मेंबर बनना है, मेरे को ट्रेवलर्स क्लब का मेंबर बनना है। और आज देखो करीबन 58 59 कंट्रीज में घूम चुकी हूँ और इस साल मैंने 12 महीने 12 ट्रिप का फैसला किया है, वो नेशनल और इंटरनेशनल मिक्स करूँगी। अगले साल 12 ट्रिप इंटरनेशनल करूँगी। सौ में जो भी कसर रहेगी मैं अगले दो तीन साल में पूरी कर दूँगी। It's a commitment अपने आप से। कौन? surekha bhargava जो राजस्थान की है, माउंट आबू नहीं देखा आज तक। ये है डिसीजन की ताकत। तो आज डिसाइड करो, छोटी सक्सेस के लिए डिसाइड करो, फिर उस सक्सेस को बेच के बड़ा करेंगे, फिर उस बड़ी सक्सेस को बेच के और बड़ा करेंगे, फिर उस बड़ी सक्सेस को बेच के और बड़ा करेंगे। और जो कुछ भी डिसाइड करो उसको खाली शब्दों में शब्द नहीं दो, उसको भाव दो, उसको सूंघो, अपने उस सपने को सूंघो, सुनो, देखो, अपने सपने को टेस्ट करो। जब आप श्रीलंका जाओगे तो दूध की पूरी बना करके लेकर के जाओगे, या थेपला लेकर के जाओगे, या बागरवेड़ी लेकर के जाओगे, या समोसे बनवा के ले जाओगे, क्या लेके जाओगे? टेस्ट करो, मेरे मुंह में पानी आ रहा है। कौन सा अचार लेकर के जाओगे? आलू के परोठे के साथ कौन सा अचार लेकर के जाओगे? अभी सोचो। काजू की बर्फी हफ्ते भर खराब नहीं होती, काजू की बर्फी लेकर के जाओगे कि लड्डू लेकर के जाओगे ड्राई फ्रूट वाले? अभी सोचो, उसका स्वाद मुंह में लो, सोचो, देखो अपने आप को कि आप बस में जा रहे हो और वो है ना, आप काजू की बर्फी का डब्बा आपका घुमा रहे हो, सब लोगों को बस में बर्फी खिला रहे हो, कौन सा गाना गाओगे? अभी सोचो, विजुलाइज करो। अगर आप अपने आप को अपने सपनों में अभी देख लोगे तो वो सपने पूरे हो जाएंगे, पर ये करना जरूरी है। दूसरा, तीसरा आता है डिक्लेयर करो, अभी डिक्लेयर करो, हिम्मत करो बोलने की। कोई आपका गला नहीं पकड़ लेगा कि अरे तुमने तो कहा था श्रीलंका जाओगे, क्यों नहीं जा रहे? अरे भैया श्रीलंका नहीं जा रहे बट स्विट्जरलैंड जा रहे हैं, कोई दिक्कत है तुमको? कोई आपकी गर्दन नहीं पकड़ने वाला। करोगे तो भी और नहीं करोगे तो भी, पर आप डिक्लेयर करने की हिम्मत तो करो। अपने रिश्तेदारों को हम लोग ना बताते नहीं है। जैसे मैंने मीठा छोड़ा, कई बार मीठा छोड़ देती हूँ मैं, फिर बताती नहीं हूँ किसी को, नहीं यार कभी मन कर गया तो मीठा चुपचाप खा लूंगी। फिर जब मैंने बोल दिया, सबको बता दिया साल भर मीठा नहीं खाऊंगी, साल भर मीठा नहीं खाऊंगी, साल भर मीठा नहीं खाऊंगी, अब तो बोल दिया, अब तो लोग देख रहे हैं, अब तो नहीं खा सकती। तो जब बोल देते हैं ना तो उस, उस ड्रीम को बहुत ताकत मिल जाती है। तो डेयर टू डिक्लेयर, हो जाएगा, हो जाएगा, ये करूंगी, हस्बैंड को मर्सिडीज कार गिफ्ट करूंगी। जब मैंने हस्बैंड को मर्सिडीज कार देने की बात शुरू करी थी, दो सौ रुपए का भी चेक नहीं आया था। हस्बैंड को मर्सिडीज कार दूंगी, हस्बैंड को मर्सिडीज कार दूंगी, हस्बैंड को मर्सिडीज कार दूंगी, हस्बैंड को मर्सिडीज कार दूंगी। अरे भैया एक झूठ सौ बार बोलो ना तो सच हो जाता है। तो बोल बोल के, बोल बोल के, बोल बोल के अपने सारे झूठ सच कर लो। Dare to live your dreams. अपने सपनों को ही जीने लगो, उन्हीं में जीने लगो, उन्हीं में रहने लगो। जब आप अपने सपनों में घुस जाओगे ना, उसके बाद बाहर कोई क्या कह रहा है, बाहर कोई क्या नहीं कह रहा है, चार घंटे काम कर रहे हो, आठ घंटे काम कर रहे हो, कोई थकान नहीं होगी, फिर कोई ये लॉजिक नहीं। जब हम सपनों की दुनिया में घुस जाते हैं ना, सपनों की दुनिया में गणित नहीं है।
वो गणित जो है ना, वो हमें बहुत परेशान करता है। अरे, इतने दिन बचे हैं, इतने दिन में इतना करना है, अभी तक तो इतना ही किया है, इतना कैसे होगा? वो गणित में नहीं घुसना है। बस सोच लो, जा रहा हूँ मैं, और फिर दिन रात दिन रात काम करो, आखिरी दिन देखेंगे कि कितना बीवी हुआ, कितना बीवी नहीं हुआ। अभी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, उनको अपना सपना लिव करने के लिए, उनको हिम्मत करने के लिए, मेरी सक्सेस का सारा क्रेडिट मेरी हिम्मत को जाता है। मैं बिंदास बोल देती हूँ, जो होगा देखा जाएगा। क्या किसने आज तक मेरी गर्दन पकड़ ली? किसी ने नहीं पकड़ी। तो आप लोगों को भी डेयर टू लिव करना है। ये पहली इसके लिए जो आपको ज़रूर से सीखनी है। दूसरा आता है शेयरिंग सेलिंग। इसको इग्नोर नहीं करना है, हमें शेयर करना है, हमें सेल करना है। हम डायरेक्ट सेलर हैं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है और शर्म से कोई परहेज भी नहीं करना है। जितने भी वर्ल्ड के टॉप फाइव परसेंट लोग हैं ना, उनमें से मैक्सिमम लोग सेलर हैं। तो सेलिंग बहुत ऑनरेबल बिज़नेस है, बहुत रिस्पेक्टेबल बिज़नेस है। ये तो हमें अंग्रेज़ों ने सिखाया, क्योंकि अंग्रेज़ हमें बिजनेसमैन नहीं बनाना चाहते थे। वो चाहते थे हम डॉक्टर बने, हम इंजीनियर बने, उनके लिए सारे गंदे काम हम करें। तो उन्होंने बता दिया, हमें सिखा दिया जो डॉक्टर बहुत बड़ा है। हम जी डॉक्टर के पीछे पड़ गए। सेलिंग वो खुद करते थे, हमारी चाय पत्ती बेच बेच करके सब कुछ उन्होंने कर लिया। तो आपको समझना है कि सेलिंग करनी है, विजन शेयर करना है। ये बिज़नेस बूंद को समुंदर बना के बेचने का बिज़नेस है। अब मेरे को पता चला कि दूसरे देशों में चार हज़ार प्रोडक्ट मूव करते हैं डायरेक्ट सेलिंग के थ्रू। मैंने कहना शुरू किया, समीर जी भी पिन से लेकर के कार तक मोदी केयर में लाएँगे, समीर जी भी पिन से लेकर कार तक मोदी केयर में लाएँगे, समीर जी भी पिन से लेकर के कार तक मोदी केयर में लाएँगे। क्या हुआ? आज आठ सौ प्रोडक्ट तो हो गए, चार हज़ार भी हो जाएँगे। विजन होना चाहिए। जिस समय मैं एक बार पहली बार एक ओरिफ्लेम लीडर से मिली थी, वो मेरे को अपना बिज़नेस समझाने लगी, मैंने अपना बिज़नेस समझाया, वो कहने लगी आप मेरा ज्वाइन करो, मैं कहने लगी भैया मैं तो डील नहीं करती। और मैंने कहा देखो जी आपकी तो एक कॉस्मेटिक कंपनी है, हमारी तो जो है एक सुपर मार्केट है, आप कॉस्मेटिक कंपनी क्यों करना चाहोगे जब सुपर मार्केट कर सकते हो? तो कहने लगी हाँ बात तो आपकी सही है, उन्होंने ज्वाइन कर लिया। आपको बताऊँ तब उनके सौ प्रोडक्ट थे, हमारे सिर्फ़ आठ प्रोडक्ट थे। ये मेरा विजन था कि हाँ जी आज आठ प्रोडक्ट है, कल को चार हज़ार प्रोडक्ट आएँगे। तो जो पॉसिबिलिटी आज नहीं दिख रही उनको आगे देखना ही तो विजन है। पॉजिटिव विजन जो है वो यही तो है। इसको सेल करना है। पहले आप अपने दिमाग में विजन बनाओ कि हाँ जी इस बिज़नेस से आपके साथ पॉजिटिव विजन बनाओ कि आपके साथ क्या हो सकता है, और फिर उसको लोगों को बताओ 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 बताओ। लोग विश्वास करें नहीं विश्वास करें, लोग मज़ाक बनाए आप मज़ाक बनाओ अपना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बोलना तो शुरू करो। ऊपर लक्ष्मी बैठी होगी, ऊपर सरस्वती बैठी होगी, तथास्तु कर देगी, आपका काम हो जाएगा। तो अपना विजन शेयर करना है, प्रोडक्ट शेयर करना है, प्रोडक्ट सेल करना है। अभी सबसे ज़्यादा अच्छा है आप enviro chip, enviro globe, enviro chip, enviro globe, Kuku और जो भी प्रोडक्ट रेंज आपको पसंद हो, वेलनेस के प्रोडक्ट, अर्बन कलर के प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट आपको पसंद है उनको, उनकी ट्रेनिंग लो, पंद्रह बीस प्रोडक्ट पे अपना हाथ साफ़ करो और जाओ जाकर के अपना बीवी हाई करो, लोगों से बात करो।
मैंने अपने एक एक घर में, हमारे भार्गव में बहुत डायबिटीज होती है, मैंने भार्गव की सब जगह मैसेजेस डाल दिए कि भैया भार्गव में सबसे ज्यादा डायबिटीज है और हमारे पास डायबिटीज का सोल्यूशन है, हम आपकी डायबिटीज मैनेज करने में आपकी मदद कर सकते हैं। और धड़ल्ले से ऑर्डर आने लगे। आज मुझे पूछना पड़ा कि भैया बॉम्बे में हूं मैं, कि ये प्रोडक्ट डिलीवरी कैसे होगी, वेयर हाउस से होगी, इधर से होगी, उधर से होगी। तो सीखा, सब किया कि अच्छा भैया मुंबई का क्या सिस्टम है, ऑनलाइन होगा, ये होगा, वो होगा। तो प्रोडक्ट शेयर करना है। माय मोदी के शॉप और कोई भी जो कुछ भी करना पड़े, आप अपने अप्लायंस के साथ बैठो, कैसे प्रोडक्ट शेयर कर सकते हो, कैसे लिंक बना सकते हो, कैसे अपने फेसबुक पर आप अपना फेसबुक लाइव जा सकते हो, वहां से कैसे ऑर्डर ला सकते हो, वन टू वन जाके कैसे ऑर्डर ला सकते हो। रोज लोगों से किसी न किसी से मिलो और अपना प्रोडक्ट ऑर्डर लेकर के आओ। अभी मेरे एक डाउनलाइन है, वो थर्टी एनवायरो ग्लोब का ऑर्डर लेकर के आए परसों, थर्टी एनवायरो ग्लोब एक ऑफिस से जाकर के। तो पता नहीं क्या होगा, पर आप शेयर करो। और मैं मानती हूँ हमें सौ ही पीवी करना होता है, हमें तो पांच लाख कमाने के लिए भी पांच हजार रुपए का प्रोडक्ट सेल करना होता है। पर जब इस तरीके का कोई तूफानी कार्यक्रम आता है और थोड़ा टाइम कम होता है तो थोड़ी अपनी सेल बढ़ा दो, क्या फर्क पड़ता है। अपॉर्चुनिटी सेल करो, हर किसी को बताओ पैसा कमाया जा सकता है, विदेश यात्रा जाई जा सकती है, श्रीलंका बिल्कुल नियरेस्ट है, सबसे पहले श्रीलंका क्वालिफाई हो सकते हो, धन वर्षा में एक्स्ट्रा पैसा है, आप ही को लो इन्वेस्टमेंट है, कोई रिस्क नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, कोई टारगेट नहीं, जो भी हमारी अपॉर्चुनिटी है रट लो। पंद्रह मिनट वाली होम मीटिंग की स्क्रिप्ट का घुट्टा लगा लो और हर किसी से पूछो पैसा कमाना है, फ्री फॉरेन ट्रिप जाना है, फ्री कार्ड चाहिए, फ्री कार्ड चाहिए, पैसा कमाना है, पर्सनल ग्रोथ चाहिए, अपनी पसंद का वृद्धाश्रम बनाना है, ये करना है, ये करना है, इज्जत चाहिए समाज में, चलो सबके साथ अपॉर्चुनिटी शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को मोदी केयर प्रोडक्ट और अपॉर्चुनिटी के थ्रू टच करो। फिर आता है इवेंट्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो हमें बेचनी है। लोग प्रोडक्ट बेच लेते हैं, अपॉर्चुनिटी बेच लेते हैं, टिकट्स में मात खा जाते हैं। मेरी बात मानो, आप एक प्रोडक्ट कम बेच लो कोई बात नहीं, आप नहीं करो 200 पीवी, आप 150 पीवी पे अटक जाओ, आप 100 पीवी पे अटक जाओ, पर महीने के पांच सौ सौ रुपए वाले पांच टिकट बेचने का अपने आप से वादा करो। क्योंकि देखो खुद तो अगर लाख रुपए का भी सामान बेच लोगे तो क्या होगा, बीस पच्चीस हजार रुपया कमा लोगे, दस लाख रुपए का चेक तो नहीं आएगा ना। और अगर पांच टिकट महीने के बेचने का प्रॉमिस किया और यही लोगों से कराया, वहां से दस बीस पच्चीस पचास लाख रुपए का चेक आएगा। तो प्रोडक्ट भी बेचना है, अपॉर्चुनिटी भी बेचनी है, और टिकट हर वक्त आपकी जेब में होने चाहिए बेचने के लिए। और टिकट बेचने में तो ना हमें शर्म ही नहीं करनी, जिसने करी शर्म उसके फूटे करम। एक तो इसलिए भी नहीं करनी कि जिसको टिकट बेच रहे हो आप उसकी जिंदगी में सबसे अच्छा उसको गिफ्ट दे रहे हो, वो एक बार आपकी इवेंट में आएगा जिंदगी उसकी भी बन जाएगी। इसलिए इवेंट्स, पेड इवेंट्स पर फोकस करो, एमएलसी में की इवेंट्स पे फोकस करो, लोगों को बुलाओ, इवेंट्स इवेंट्स इवेंट शेयर करो, इवेंट सेल करो। इवेंट हम अभी, मैं अभी मुंबई में आई हूँ, मुंबई में आई हूँ, सब जने कहने लगे अब सुरेखा मैम वेस्ट में आई है ना, वेस्ट में ये होगा, मुंबई में ये होगा, मुंबई में होगा। बिलीव मी, किसी से भी पूछ लो, मैंने किसी के लिए कुछ नहीं किया है।
सिर्फ मैंने, अल्पेश जी ने, दीवन जी ने, रश्मि जी ने, हम लोगों ने मिलकर के एक इवेंट्स का स्ट्रक्चर तैयार कर दिया है। महीने की दो तीन अच्छी इवेंट करते हैं और दैट्स इट. बाकी सब लोग वही कर रहे हैं जो पहले कर रहे थे, पर बिलीव मी साल वही साल भर में हम कहीं से कहीं पहुंच करके खड़े होंगे, सिर्फ इवेंट्स के स्ट्रक्चर को राइट सेट करके। तो ये हमें टिकट्स को बेचना है, इसमें डिले नहीं करनी है। मेरा तो मन नहीं है, मुझे तो ये पसंद नहीं है भैया, मेरे से नहीं होता, मेरे से ये करवा लो, पर मेरे से तो ये नहीं होता। ये मेरे, मैं मेरे मन की करने वाला बिजनेस नहीं है। जो करना है वो करना है। तो शेयरिंग करनी है, सेलिंग करनी है, विजन की, प्रोडक्ट की, अपॉर्चुनिटी की, इवेंट की, और फिर सबसे आखिर में बेचना है सक्सेस। रट लो, फिंगर टिप पे होनी चाहिए। अरे एक सिंपल हाउसवाइफ है, डेढ़ साल के बेटे के साथ काम शुरू किया था, आज करोड़ों रुपए आप कमाती हैं, सवा करोड़ रुपए महीना कमाती हैं। ऐसा है, ऐसा है, एक स्टूडेंट है अक्षय दत्ता है, ऐसा है, ऐसा है, इतना कमाती है। कल्पेश गज्जर जी इतना कमाते हैं। एक नैना फिलिप है, सुबह साढ़े सात बजे एच एल की नौकरी करते थे, साढ़े सात बजे जाते थे, लाइट हेलीकॉप्टर डिवीजन के चीफ थे, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, उनको पार्ट फुल टाइम है ना रिटायर होना था, उनको एक बिल्कुल टाइम फ्रीडम चाहिए थी, उन्होंने इस बिजनेस को कर लिया, आज पच्चीस लाख रुपया महीना कमाते हैं, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा। आपके पास मोदी केयर की अनलिमिटेड सक्सेस स्टोरीज हैं, मुझे याद नहीं है। मैं जब मीटिंग्स में जाती हूँ, हर मीटिंग में दो चार लोग मुझे नए मिलते हैं कि अरे तेरे की सक्सेस स्टोरीज बीस पच्चीस याद कर लो और सांस फूल जाए जितनी सुनाते रहो। कोई कुछ भी कहे, एक सक्सेस स्टोरी मारो। हमारे पास जैसे वो बावन पत्ते होते हैं ना, बावन पत्तों में कोई भी ट्रंप होती है उसके तेरह ही पत्ते होते हैं। हमारे हाथ में अनलिमिटेड तुरुप के, के शाक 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 शाक, हर बात का जवाब शाक, हर बात का जवाब शाक, एक सक्सेस स्टोरी, हर बात का जवाब एक success story, success story, success story, success story share करो। अगली स्किल आती है लिस्ट बनाओ। सबसे पहले अपने सपनों की लिस्ट बनाओ और उसके बाद मेमोरी जॉगर बनाओ। इसको पोस्टपोन नहीं करना है, इग्नोर नहीं करना है। अच्छा ठीक है देख लेंगे, मोबाइल में नंबर तो हैं, पहले दो चार पांच से बात कर ले फिर नहीं। हमारे यहाँ यही तरीका कहता है कि भैया मेमोरी जॉगर बनाना है, लिस्ट बनानी है और कल नहीं बनानी है, आज बनानी है, खुद भी बनानी है और डाउनलाइन से भी बनवानी है। ये सब काम जो मैं बता रही हूँ, जो सब मैं स्किल बता रही हूँ, ये स्किल खुद भी प्रैक्टिस करनी है। और अभी इस तूफान के शुरू होने पे अगर आपकी टीम में दस लोग करते थे, तूफान खत्म होते होते तक पचास लोगों से ये काम करवा दो। श्रीलंका जैसा आइलैंड तो ना कभी खरीद ही लोगे। बिलीव मी, बिलीव मी, ये चीजें बहुत छोटी दिखती है कि इससे क्या हो जाएगा, इसी से सब कुछ हो जाएगा। तो इग्नोर नहीं करना है, अभी बनानी है। डोंट प्रीजज, वो तो नहीं करेगा, वो तो नहीं करेगा, उसका तो ऐसा है, वो तो स्मार्ट है, वो तो डल है, वो तो पैसे वाला है, वो तो गरीब है, वो तो दूर रहता है, वो तो सुनता नहीं है, वो तो उसकी तो अकड़ ही बहुत है, वो इस तरीके का आप किसी का भी खुदा नहीं बनो। ये सच है, ये बिजनेस जरूरतमंदों का बिजनेस है। लोग कहते हैं मैडम उसके पास तो बहुत पैसा है, वो नहीं करेगा। अरे भैया पैसा है पर उसको मान सम्मान चाहिए हो सकता है, उसको टाइम फ्रीडम चाहिए हो सकती है, उसको पर्सनल ग्रोथ चाहिए हो सकती है, वो चैरिटी करना चाहता हो सकता है, हो सकता है वो मौज मस्ती करना चाहता हो, उसके पास कोई मौज मस्ती का कोई बंदा नहीं हो। बिलीव मी, मैं अभी जापान गई, सोलो वुमेन ट्रिप पर गई, तो सत्रह लेडीज थी, मैक्सिमम का यही हाल था कि किसी के पास बात करने के लिए नहीं है।
क्योंकि लोग ही नहीं है। अब भैया चालीस पचास साल के हो गए, बच्चे अपने अपने बड़े हो गए, बच्चे अपने अपने निकल गए, सब अकेली लेडीज, कोई बात करने के लिए नहीं था। मैंने जब मैं जब और मैं सबसे बात कर रही थी पटर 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 पटर, तो सब जने जो है इतने खुश हो गए कि ये तो भैया बहुत स्मार्ट लेडी है। अरे मेरे पास तो मोदी केयर है, मैं तो मोदी केयर की बात करती हूँ। धड़ल्ले से दो ज्वाइनिंग हो चुकी है उन लोगों में से, तो सब पैसे वाली हैं, सब जनी जापान अपने पैसा खर्च करके आई थी, अभी फिर टर्की जा रही है, उसमें से फिफ्टी परसेंट तो भी टर्की जा रही है। पर जो है हम हम खुदा बनते हैं, हम सोचते नहीं ये नहीं करेगा वो नहीं करेगा। आप प्रीजज नहीं करो, हर किसी को कुछ ना कुछ चाहिए। उनके बेटे सब अच्छा अच्छा कमाते हैं, पर उनको खुद की कमाई चाहिए। तो जरूरतमंदों का बिजनेस है, पर जरूरत सिर्फ पैसे की नहीं होती, जरूरत नाम की भी होती है, जरूरत मान सम्मान की भी होती है, जरूरत पर्सनल ग्रोथ की भी होती है, जरूरत अच्छे लोगों में उठने बैठने की होती है, जरूरत कुछ अच्छा कंस्ट्रक्टिव टाइम पास करने की होती है, जरूरत लाइफ में पर्पस ढूँढने की होती है। तो जिसकी जरूरत निकल आई ना कोई, हर साल दो फॉरेन ट्रिप की जरूरत लोगों की निकल के आती है जब हम बात करते हैं, तो जिसकी जरूरत निकल आई वो जरूरतमंद है, तो वो निकालना हमारा काम है। प्रीजज मत करो कि ये नहीं करेगा ये नहीं करेगा, छोटा नहीं सोचो कि अच्छा ठीक है दस बीस लोगों के नाम लिख लिए अब बस ठीक है, बस मेरे पास तो लिस्ट बन गई। नहीं, दो सौ लोगों की लिस्ट बनाओ और इस लिस्ट को लगातार अपडेट करो। रोज किसी ना किसी का नाम इसमें ऐड करो, कोई अड़ोसी कोई पड़ोसी कोई दुकान पे कहीं कोई मिल गया, कोई हो गया, कुछ हो गया। हम बैठे थे, हम यहाँ पे जापान में एक है ना हिल्टन में हमें ठहराया था, वहाँ बैठे थे, नीचे लॉबी है ना रेस्टोरेंट में ब्रेकफास्ट कर रहे थे। सात आठ अच्छी स्मार्ट स्मार्ट सी लड़कियाँ दिख रही थी और वो किसी एक मेल था उससे बात कर रही थी। मैंने कहा यार ये ठीक है, मैं सीधे उस मेल के पास गई। मैंने कहा आप टूर कोऑर्डिनेटर हो, आप इन लोगों को लेकर के आओ घुमाने? कि हाँ मैं मैं पूना बेस है ना, ये हमारी कंपनी का नाम है और मैं और मेरी वाइफ इन लोगों को लेकर के आए हैं, ऐसा है वैसा है। लो जी बातचीत शुरू हुई, उन्होंने एक बॉम्बे की लेडी से मिलाया मुझे, मैंने वो बॉम्बे की लेडी का नाम अपनी लिस्ट में लिख लिया, मैंने वो नितेश का नाम अपनी लिस्ट में लिख लिया। कल उस बंदे से बात हुई है, आ रहा है मेरे से मिलने के लिए कल परसों में, फिर बैठ के बिजनेस समझाऊँगी। जहाँ कोई दिखता है एक नाम ऐड करो, जहाँ कोई दिखता है एक नाम ऐड करो। हम आपको बहुत सारे तरीके सिखाते रहते हैं। अगला सेशन जो मैं करूँगी, हम कल नहीं करेंगे, कल नौ बजे से दस बजे राजू डीजी जी का सेशन है, मैं भी वो सेशन में होंगी, हम लोग आपसे बातचीत करेंगे। तो कल सारे के सारे जोर हम नौ से दस बजे के सेशन में लगा रहे हैं। राजू डीजी जी की एलडीपी है, हम जानते हैं he is a great leader, हम सारी ताकत कल उस पर लगाएँगे। कल हमारा सेशन नहीं है, परसों फिर करेंगे, परसों या ट्वेंटी एट्थ को करेंगे। और है ना, हम आपको इनविटेशन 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 ही सिखाएँगे, काम हम सिखाते जाएँगे। आप तो बस अपने कमिटमेंट पे अड़े अड़े रहो कि हम तूफान का पूरा पूरा फायदा उठाएँगे। फिर बात आती है inviting. I N V I T E से याद रखो कि इनवाइट कैसे करना होता है। इग्नाइट क्यूरियोसिटी। अब अगर मैं वहाँ जापान में मिली थी उस बंदे से और तभी बैठ समझाने बैठ जाती तो क्या होता? मेरे को मेरे साथ जो सोलह सत्रह लेडीज थी सब मुझसे पूछती रही तुम क्या करते हो, तुम क्या करते हो। मैं ऐसी छोटी छोटी छोड़ती रही। मैं लोगों को पैसा कमाना सिखाती हूँ, मैं लोगों को मदद करती हूँ, मैं तो सपने देखती हूँ, मुझे पांच हजार लोगों को मदद करनी है दस लाख रुपया महीना कमाने में। मैं ऐसे ऐसे ना तुर्रे छोड़ती रही, छोटे छोटे टीजर।
आखिर में वही परेशान हो गए, तुम करते क्या हो, तुम करते क्या हो? मैंने अपना लिंक भेज दिया एक परिवर्तन का, मैं ये करती हूँ। न जाने कितना एकदम से खलबली मच गई कि अच्छा भैया ये क्या चीज है। तो हमें क्यूरियोसिटी बनानी है। सब कुछ जब इनवाइट करने गए हैं या इनवाइट करने के लिए कॉल कर रहे हैं, सब कुछ फोन पर उसी वक्त नहीं बता देना है। हमें कहीं ना कहीं उनसे मिलना है, या किसी होम मीटिंग में मिलना है, या वन ऑन वन के लिए मिलना है, पर फॉर्मली मिलना है। ऐसा नहीं कि शादी में मिले तो अच्छा बैठ करके वहां टिश्यू पेपर उल्टा करके उस पर प्लान समझाने बैठ गए, वो रिजल्ट नहीं देता, वो बंदा हम अपना खो देते हैं। नेविगेट देयर नीड. हमें जरूरत है जी श्रीलंका आ गया है तो चलो जी अब हमें ज्वाइनिंग चाहिए, इसके लिए बात करोगे तो खिचड़ी सब दिमाग में उनको समझ में आ जाती है। हमें उनकी क्या जरूरत है। मोदी केयर, देखो मोदी केयर हर किसी की कोई ना कोई प्रॉब्लम सॉल्व करता है, चाहे वो पैसे की हो, मान सम्मान की हो, चाहे घूमने फिरने की हो, चाहे पर्सनल ग्रोथ की हो, चाहे उनके घुटनों में दर्द हो रहा हो, चाहे उनके पिंपल्स हो, कोई ना कोई प्रॉब्लम मोदी केयर उनकी सॉल्व करता है। हमें वो प्रॉब्लम सॉल्व करनी है उनकी, उसके थ्रू उनको अपने पास लेकर के आना है, वैल्यू ऐड करनी है। हम याद रखो ऐसे करने वाले नहीं है कहीं भी, हमारा हाथ हमेशा ऐसे रहता है। बस इस बात को, मेरे इस एक्शन को याद रखना कि हमारा हाथ हमेशा ऐसे रखना है, देना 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 है, और आप जीतते चले जाओगे। उनकी सक्सेस को विजुलाइज करो। वी से आता है विजुलाइज देयर सक्सेस. खाली खुद की सक्सेस को नहीं विजुलाइज करना है, उनकी सक्सेस को विजुलाइज करना है कि यार ये लड़की बड़ी ठीक लग रही है, देखो कितना एंजॉय कर रही है, इसको तो अगर मैं ले गई किसी क्रूज पे ना तो ये तो वहां पे सारी रात नाचने वाली है, ये कितना अच्छा लग रहा है ना, कितना डेयरिंग है, हाँ ये हाथी को खाना खिलाएगा ठीक लगेगा, ये तो वहां पे वो जो अजगर मिलते हैं ना, अजगर को गले में डाल करके घूमेगा श्रीलंका में। आपने उसके लिए विजुलाइज किया, उनकी सक्सेस को विजुलाइज किया, आप उनकी सक्सेस विजुलाइज कर रहे हो, वो अपनी सक्सेस विजुलाइज करने लगेंगे। ये जादू है हमारी सोच का। इंस्पायर डोंट इन्फॉर्म. अभी देखो तूफान बताने का एक तरीका ये है, मोदी केयर का तूफान आया है, मोदी केयर में धनवर्षा है। अगर आप अपने नीचे चार लाख से चार चार हजार बीवी करा लेते हैं और खुद का सौ बीवी कर, सौ पीवी कर लेते हैं, तो अगर आप न्यू ज्वाइनिंग से लेकर के एनक्यूडी तक है तो आपको मोदी केयर से हजार रुपए एक्स्ट्रा मिलेगा। और अगले महीने भी ये करते हैं पंद्रह सौ मिलेगा, तीसरी बार करेंगे तो दो हजार मिलेगा, चौथी बार करेंगे तो तीन हजार मिलेगा। बहुत अच्छा प्रमोशन। ये हो गया इन्फॉर्म करना। इंस्पायर करना क्या होता है? इंस्पायर करना होता है कि भैया ऐसा है, हजार रुपया जो है वो एक्स्ट्रा। हमारे यहाँ मैक्सिमम लोगों का पहला चेक एक सौ सड़सठ रुपए, एक सौ अस्सी रुपए ऐसा होता है। आपका पहला चेक हजार रुपए से ज्यादा होगा और फिर उस सक्सेस को बेच करके हम आपकी बड़ी सक्सेस क्रिएट करेंगे। इसको कहते हैं इंस्पायर करना। वो छोटी सी चीज जो उन्हें मिलेगी वो कितनी बड़ी हो सकती है, ये उन्हें बताना होता है इंस्पायर करना। और इतने लोग पा चुके हैं, ये बताना होता है इंस्पायर करना। आप भी पा सकते हो, ये बताना होता है इंस्पायर करना। इंस्पायर डोंट इन्फॉर्म. ये मत बोलो हमारे यहाँ मीटिंग है, यहाँ पे सांता क्रूज में है और लोग आएंगे, मतलब खाली पचहत्तर रुपए का टिकट है, आ जाओ आकर के देखो, तुम्हें तुम्हें कुछ अच्छा लगे तो देख लेना। ये तो हो गया इन्फॉर्म करना की मीटिंग है।
मीटिंग है, हमारे यहाँ ऐसा है, हमारे यहाँ तो वर्किंग पीपल हैं, अनिल गावड़े जी हैं, काम करते करते जी चार लाख रुपया महीना कमाने लगे हैं। It's so amazing आप लोग पार्ट टाइम में जो है वो पैसा कमा सकते हो और बहुत सारी सक्सेस स्टोरी है। सिंपल हाउसवाइफ आज हमारे यहाँ star of the event simple C housewife Meenakshi ji थी। मीनाक्षी जी ने तो कमाल कर दिया। उनके हस्बैंड को जब उन्होंने पहली बार लिख करके रखा था ना कि वो अपने हस्बैंड को कार देंगी तो हस्बैंड कह रहे थे कि अरे जब देखो है ना, लिखना ही है तो तू कार क्यों लिख रही है? प्लेन लिख इधर, जिससे कि कम से कम फ़ोटो तो अच्छी दिखेगी, कार की क्या फ़ोटो लगाई है? फिर जब पहली कार दे दी, दूसरी कार की बीस लाख रुपए की कार की फ़ोटो लगाई तो उन्होंने कुछ नहीं बोला। तो उन्होंने पूछा कि आज आपने कुछ नहीं बोला? कि नहीं, मुझे पता है तू ले आएगी। अब जब आपने किस्सा सुनाया तो क्या किया? आपने अपनी इवेंट के लिए लोगों को आने के लिए इंस्पायर किया कि हाँ यहाँ पे इस तरीके की सक्सेस स्टोरी से मिलने का मौका मिलेगा। कहानियाँ सुनाओ, टेल टी से आता है टेल स्टोरीज। हमारे बिज़नेस में कहानियाँ सुना सुना के सफलता की कहानी बना जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टोरीज, और ऐसे ना आँखें ऐसे छोटी करके नहीं सुनानी है सक्सेस की कहानी, बड़ी आँखें करके, हाथ चौड़े करके, गर्दन को बहुत पॉजिटिवली हिला करके आपको लोगों को सक्सेस स्टोरी सुनानी है। और आखिर में ई से आता है एक्सट्रैक्ट कमिटमेंट, कि वो आएँगे, वो मिलेंगे, कल मिलेंगे, ग्यारह बजे मिलेंगे या एक बजे मिलेंगे, कल आएँगे या परसों आएँगे, इस जगह पे मिलेंगे या उस जगह पे मिलेंगे, वो खुद चल के आ जाएँगे या आप उन्हें लेते हुए जाएँ। इस तरीके का पूरा एक सीन आखिर तक वो पहुँचेंगे। अच्छा आप पहुंचो तो सामने रेस्टोरेंट है, वो कॉफी हाउस पे खड़े होकर के आप मुझे कॉल कर देना, मैं आ जाऊँगा, वहाँ से अपन साथ चल लेंगे। अच्छा इस स्टेशन पे उतर करके आप खड़े हो जाना, इस जगह पे, वो स्टेशन पे वो जो फलाने जियो टेलीफोन का जो बोर्ड लगा हुआ है उसके नीचे मिलना, मैं आपको वहाँ मिलूँगा, मैं आपका इंतजार करता हूँ, अपन वहाँ से आगे बढ़ेंगे। मैं कभी मीटिंग प्लेस पे लोगों को नहीं बुलाती। वो सोचते हैं अच्छा ठीक है इधर तो हम होंगे ही, चले गए तो चले गए, नहीं चले गए तो नहीं चले गए। मैं हमेशा ही बताती हूँ कि मैं इस जगह पर आपका इंतजार करूँगी ऑन द वे. तो बंदा कोई भी पसंद नहीं करता ऑन द वे है ना किसी को इंतजार कराना। फिर वो अगर लेट हो भी रहे होते हैं तो कॉल करके कहते हैं कि सॉरी मैं जरा पाँच मिनट लेट हो रही हूँ। तो कमिटमेंट निकालने के यही तरीके हैं कि हम उनको कहीं ना कहीं मिलने के लिए बुलाएँ। फिर आता है प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन भी एक स्किल है, उसमें क्या क्या प्रेजेंट करना होता है। सक्सेस स्टोरी टेलिंग एक आर्ट है, सक्सेस स्टोरी सुनाना सीखो। टेस्टिमोनियल, ड्रीम शेयरिंग, टेस्टिमोनियल ऐसा नहीं है जब सक्सेसफुल हो जाओगे तब करोगे। अभी आप जब सक्सेसफुल हुए नहीं हो, अपना ड्रीम शेयर करना इस टेस्टिमोनियल। और बिलीव मी, आप कितने लोग अक्षय दत्ता जी को जानते हो? अक्षय दत्ता जी का सबसे अच्छा क्या है? वो क्या धांसू ड्रीम शेयर करती है। वो जब आई थी शुरू में ऐसी बिल्कुल छोटी सी स्कूल से आती थी, स्टेरी क्लीन का डेमो करती थी, साथ में इतनी नाजुक से मासूम से चेहरे के साथ कैसे जोर से कहती थी, मैंने तो फैसला कर लिया है, मेरे को अपना आइलैंड खरीदना है और मैं खरीद के रहूँगी। बस उसे एक सेंटेंस ने सारी दुनिया लूट ली।
आप भी अपना शेयर करना, ड्रीम शेयर करना सीखो। मैंने तो फैसला कर लिया ये करूँगा, मैंने तो फैसला कर लिया ये करूँगी, मैंने तो फैसला कर लिया श्रीलंका जाऊँगा, मैंने तो फैसला कर लिया श्रीलंका दस लोगों के साथ जाऊँगा। आप जब अपना ड्रीम शेयर करते हो, लोग आपको पावरफुल समझते हैं। हमारे यहाँ कोई हमें बॉडी नहीं बनानी है, हमें अपनी ऐप नहीं दिखानी पड़ती, डोले शोले नहीं दिखाने पड़ते, हमें तो अपने यहाँ कितनी ताकत है वो दिखानी होती है, और वो ड्रीम शेयर करके ही हम दिखा पाते हैं। प्रोडक्ट शेयरिंग करना भी प्रेजेंटेशन है, प्रोडक्ट का प्रेजेंटेशन करना सीखो। बीस पच्चीस प्रोडक्ट तो किए ही जा सकते हैं याद, उनकी अच्छी सी बॉडी लैंग्वेज, अच्छे से उसका उसका बेनिफिट, उसका सोल्यूशन, वो एक बीस पच्चीस प्रोडक्ट के बारे में भी याद कर लोगे ना, आपकी गंगा जमुना पार हो जाएगी। प्रोडक्ट डेमो करना, दस प्रोडक्ट के भी डेमो करने सीख लिए, आपकी गंगा जमुना पार हो जाएगी। इतना तो करना लाखों रुपए के लिए बनता ही है। टू ऑन वन करना सीखो कि कैसे अपने अपलाइन को रिस्पेक्ट देके उनसे अच्छा रिश्ता बना के, हम क्या करते हैं, अपलाइन को negative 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 करते हैं। फिर एक दिन अचानक कहते हैं मेरे लिए फलाने से मीटिंग करने चलो, तो अपलाइन चलता तो है पर आधे अधूरे मन से कि यार ये इतना बंदा नेगेटिव है, इससे कुछ नहीं होना। अगर आप चाहते हो ना कि टू ऑन वन यानी आपका अपलाइन आपके साथ जाके किसी से मिले, तो अपने अपलाइन को पॉजिटिव एनर्जी दो, खूब पॉजिटिव एनर्जी दो। मैंने तो फैसला कर लिया ये करूँगा वो करूँगा, मैं आपकी एलपीबी लेग बनूँगा, देख लेना मैं मैं आपके आंचल का सबसे बड़ा सितारा बनूँगा, देख लेना मैडम आप मेरे पे गर्व करोगे, ऐसा है ऐसा है। आप सारी उसको पॉजिटिविटी से भर दो। फिर जब आप कहोगे ना एक मीटिंग, तो कहेगा एक मीटिंग तो दस मीटिंग करा ले। तो आपको टू ऑन वन कैसे अपने अपलाइन का टाइम लेना, वो भी एक बहुत बड़ा आर्ट है। मेरे कुछ एक लोग हैं जो जब कॉल करेंगे, मैडम हमारे तो आप ही हो, मैडम देख लो बस कुछ कर लो, मैडम हमसे तो कुछ हो नहीं रहा है, मैडम ऐसा है, मैडम ऐसा है, ये वो सात साल पहले, छह साल पहले, पांच साल पहले की कहानियां सुनाएंगे, एक भी सेंटेंस नेगेटिव पॉजिटिव बोलेंगे नहीं, तो मुझसे कहेंगे मैडम आप हमारे लिए इस शहर आ जाओ। मैं कहती हूँ अच्छा सोचूंगी। मेरे को किसी भी शहर में, एक शहर से दूसरे शहर जाने में मेरे को कभी दिक्कत है ही नहीं, पर जो पॉजिटिव लोग हैं उन्हीं के लिए जाती हूँ सिर्फ। तो आपको भी अपने अपलाइन को एनर्जी देनी है, फिर उससे जो कराओगे ना वो कर देगा। फिर जब वो आप, आपके लिए प्रेजेंटेशन कर रहा हो तब आप इधर उधर नाक में उंगली डाल के, कान में कान साफ करते हुए नहीं बैठना है, आईपीएल देखते हुए नहीं बैठना है, रील देखते हुए नहीं बैठना है। अपलाइन जब बैठ रहा है तो अपलाइन को एडिफाई करना है, अपलाइन की खूब इज्जत देनी है। अपलाइन आपकी बॉडी में ऐसा झलकना चाहिए कि बस जैसे तो आप अपलाइन को सुन रहे हो जैसे साक्षात भगवान को सुन रहे हो। जब आप अपलाइन को सम्मान दोगे तो आपका गेस्ट अपलाइन को आपके अपलाइन की बात को समझ जाएगा। अगर आप ही सम्मान नहीं दोगे तो वो नहीं समझेगा। ऐसे ही आपको वन ऑन वन प्रेजेंटेशन करना सीखना है। हमारा डायरेक्ट सेलिंग पांच हजार शब्दों का खेल है, पांच हजार, दैट्स इट. वो याद कर लो, घुट्टी घोट लो, कुछ भी कर लो, प्रैक्टिस कर लो, अपलाइन के साथ जाके बैठो पूरे दिन, एक दिन सुबह से शाम तक बैठोगे ना तो भी प्रेजेंटेशन करना आ जाएगा। तो वन ऑन वन करना सीखो, वो एक आर्ट है। जैसे जैसे करोगे, करते जाओगे करते जाओगे, आपका दसवां प्रेजेंटेशन आपके पहले प्रेजेंटेशन से अच्छा ही होगा। होम मीटिंग करना सीखो। हम बहुत जल्दी आपको होम मीटिंग पे बहुत सारे सेशन देने वाले हैं। परिवर्तन में पार्ट लेना सीखो, शुरुआत करना सीखो। ये बेसिक चीजें हैं जो हमें पहले तो घुट्टी में घोट लेनी होती हैं। मेरी बिलीव मी, मेरी बॉडी लैंग्वेज भी सेम हो गई है। मैं उस डायलॉग पे हर बार सेम ही एक्सप्रेशन लाती हूँ, सेम ही जेस्चर होता है, इतना रट गया मेरे को। तो कौन मना करता है, रट लो भले।
दिल से रटो, दिल से बोलो। लगता है ऐसा है कि हम दिल से ही बोल रहे हैं, दिल से ही बोलते हैं, क्योंकि आत्मा से निकलता है। इतनी बार बोला है कि अभी आत्मा से निकलता है, अभी हमारे सबकॉन्शियस में चला गया है। लोग फिर से कहते हैं, जैसे आज हमने परिवर्तन किया, अभी परिवर्तन किया था सात दिन पहले, पिछले थर्सडे, आज फिर प्रेजेंटेशन किया, लोग कहने लगे अच्छा मतलब हर बार ये सेम सेम ही रखेंगे। मैंने कहा हाँ बिल्कुल प्रेजेंटेशन सेम रखेंगे, लोग आप नए लेकर के आओ तब मजा आएगा आपको। तो सेम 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 प्रेजेंटेशन कब तक सुनना है? तब तक जब तक आपके सबकॉन्शियस में नहीं चला जाए। जब आपके सबकॉन्शियस में एक्शन चला जाता है, आप जब सबकॉन्शियसली एक्शन करते हो तो सक्सेस सबकॉन्शियसली आपके पास आती है। ये बड़ी मैजिकल बात है जो मैंने अभी आपको बोली है। आपको तब तक बोर होना है, तब तक उसी एक्शन को सीखना है जब तक कि आप वही काम सबकॉन्शियसली नहीं करने लगो। आत्मा से होता है, फिर मजा आता है। और फिर बात आती है लीडरशिप डेवलपमेंट, ये भी एक आर्ट है। L E A D E R S, leaders, lead by example. आप तो कह रहे हो अरे कंपनी ऐसी, कंपनी वैसी, ये ऐसा, वो ऐसा, वो ऐसा, वो ऐसा, आपका डाउनलाइन क्या कहेगा? आप तो नेगेटिव में पड़े हो तो डाउनलाइन क्या कहेगा? आप तो कभी आते हो कभी नहीं आते हो मीटिंग में तो डाउनलाइन क्या कहेगा? मेरी अच्छी अच्छी डाउनलाइन है, तो किसी ना किसी कारण से एक्स वाई जी रीजन से कभी मीटिंग अटेंड करती है, कभी मीटिंग नहीं अटेंड करती है, भगवान की उनकी मर्जी, सब एडल्ट है, मैं किसी को कुछ नहीं कहती, पर मुझे पता है कि आप एक मीटिंग में अगर आपने डील दे दी, आपका डाउनलाइन दस मीटिंग में डील देने वाला है। आपने किसी कारण से सौ पीवी नहीं किया, डाउनलाइन चालीस पीवी भी नहीं करने वाला है। आपके बाथरूम में वॉश बेसिन पे अगर कोई और प्रोडक्ट पड़ा है, आपके डाउनलाइन व्हाट्सएप फॉरवर्ड करेगा, खुद नहीं काम में लेने वाला है। हमें लीड बाय एग्जाम्पल करना है। हमें इस समय अगर आप श्रीलंका का ऑफर आने के बाद अगर आप एकदम से एक्साइटेड नहीं हुए, आप में गर्मी नहीं चढ़ी, आप बिल्कुल जोश में नहीं आ गए, आपका एक्शन लेवल नहीं बढ़ा, अगर आप लीड बाय एग्जाम्पल नहीं कर रहे, फिर इस श्रीलंका से आपको धेला ही कोई कभी कुछ नहीं मिलने वाला। ये प्रमोशन आएगा और ये प्रमोशन चला जाएगा, आप जहां के हो वहीं के वहीं रह जाओगे। और अगर आपने लीड बाय एग्जाम्पल किया, इसकी गर्मी चढ़ा ली, इसका तूफान अपने सिर पे चढ़ा लिया, तो श्रीलंका का मुझे नहीं पता, पर स्विट्जरलैंड जरूर चले जाओगे। ये मैजिक है लीड बाय एग्जाम्पल का। ई से आता है एंथुजियाज्म इज इन्फेक्शियस। मैं कितने लोगों को जोशीली लगती हूँ, एंथुजियास्टिक लगती हूँ, मैडम ना ना सोती है ना सोने देती है, पता नहीं सोती भी होंगी तो रात को सपने में भी बोलती रहती होंगी, कर लो कर लो, चलो चलो, सपना सपना। यस, ऐसा ही है मेरा एंथुजियाज्म। मतलब क्या कहूं, हम इतने नसीब वाले हैं कि एक ऐसे बिजनेस में आ गए, डायरेक्ट सेलिंग में, फिर मोदी केयर जैसी कंपनी में आ गए, फिर ऐसे मैजिकल प्रोडक्ट हमारे पास है, बेस्ट मार्केटिंग प्लान हमारे पास है, परफेक्ट पुल और पुश हमारे पास है, best of the best leadership हमारे पास है, और फिर भैया ये सोने पे सुहागा, चेरी ऑन द केक, अब ये तूफान आ गया है। और अब आप मुझसे उम्मीद करते हो मैं सो जाऊं? मैं इतनी बेवकूफ नजर आती हूँ आपको कहीं से भी? या मैं इस समय मेहनत नहीं करूं, मैं इस समय तेरी मेरी करती नजर आऊं, मैं इस समय टाल दूं कि अच्छा अगली बार देखेंगे? ना जी, जोश चढ़ाओ।
जोश चढ़ाओ, जो आप करोगे, और खाली सुरेखा मैम कर रही है कि भरोसे नहीं रहो कि अच्छा सबको खाली दस बजे की मीटिंग में ले और काम चला लिया, नहीं, खुद की मीटिंग्स क्रिएट करो, खुद के लोगों से बात करो, उनके कमिटमेंट लो, उनको चार्ट बना बना करके दो एक एक लीडर को कि अच्छा तेरे को इस महीने ये करना है, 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 तो तू क्वालिफाई हो जाएगा। अपने हर एक राइजिंग स्टार को अपने हाथ से चार्ट बना करके दे दो, जीत जाओगे। Action versus schedule action, ऐसे आता है एक्शन वर्सेस शेड्यूल एक्शन। वैसे लोग कहते हैं मैडम हम बड़ी मेहनत कर रहे हैं, बड़ी मेहनत कर रहे हैं, रिजल्ट नहीं मिल रहा, मैडम ऐसा है, मैडम ऐसा है, मैडम ऐसा है। मेरा एक ही सवाल होता है, अच्छा ऑफिस आप कौन से दिन जाते हो? मैडम ऑफिस तो नहीं जाता मैं, सात साल हो गए मेरे को ऑफिस तो नहीं गया मैं। मैंने कहा भैया फिर आप एक्शन कर रहे हो, शेड्यूल्ड एक्शन नहीं कर रहे हो। आपके डाउनलाइन को पता ही नहीं कि आप कहाँ अवेलेबल होगे। आप हफ्ते में एक दिन ऑफिस में हो तो काम हो जाएगा, किसी दिन कभी कोई मिल गया तो आपने बिजनेस समझा दिया, ऐसे नहीं चलेगा। आपको पता होना चाहिए कि हाँ जी मैं आठ से नौ बजे ये करूंगा, नौ से दस बजे मैं ये करूंगा, एवरी फ्राइडे मैं ये करूंगा, एवरी मंडे मैं ये करूंगा, मंडे मैंने इस डाउनलाइन को दिया, वेडनेसडे मैंने इस डाउनलाइन को दिया, थर्सडे मैंने इस डाउनलाइन को दिया है, और ये दो दिन मैं प्रोस्पेक्टिंग करता हूँ, इस, इन, इस दिन मैं इवेंट में जाता हूँ। ऐसे करके आपका एक पूरा शेड्यूल रेडी होना चाहिए। जितनी ज्यादा अपनी डायरी काली करोगे उतना ज्यादा आपका बैंक अकाउंट काला होगा। सिंपल सा रूल है। डी से आता है लीडरशिप डेवलपमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, dare to dream for others. हम क्या करते हैं, हम ये कहते हैं मेरा वो ऐसा है, वो ऐसा है, उसमें ये गड़बड़ है, उसमें ये गड़बड़ है, उसमें ये गड़बड़ है, उसमें ये गड़बड़ है, मैडम वो तो सुनता नहीं है, मैडम वो तो अपने मन की करता है, मैडम ऐसा है, मैडम ऐसा है, मैडम ऐसा है, पता नहीं मैडम मुझे तो अच्छे लोग नहीं मिल रहे। क्योंकि आप अपने उन्हीं लोगों के लिए सपने नहीं देख रहे। जो भी व्यक्ति कैसा भी है आपको स्वीकार है। कोई अच्छा कर रहा है, कोई आपसे दो शब्द बोल रहा है, सब, उसके सपनों के नाम पे हर चीज माफ है। तो आप अपने लोगों के लिए सपने देखते रहो, आपको वही लोग रिजल्ट ला करके देंगे। आप अपने लोगों के लिए पॉजिटिव रहो, आपको वही लोग रिजल्ट ला करके देंगे। एंड ई से आता है evolve as a leader. First day से कोई लीडर नहीं होता है। मैं भी माँ के पेट से लीडर होके नहीं निकली थी, पर जैसे जैसे सिचुएशन हैंडल होती है ना, अगर आप सिचुएशंस को पॉजिटिवली हैंडल करते रहोगे, आप बेटर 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 लीडर में कन्वर्ट होते रहोगे। सिंपल सा रूल है, सिचुएशन हैंडल करना डिसाइड करता है कि आप एक अच्छे लीडर बन रहे हो या आप माइनस में जा रहे हो। तो evolve as a leader, repeat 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 repeat. यही हमारी कहानी है सब डायरेक्ट सेलर्स की, सब नेटवर्कर की, सारे मोदी केरियंस की। वही परिवर्तन, वही डिटॉक्स, वही परिवर्तन, वही स्टेरी क्लीन, वही क्लोजिंग, वही शुरुआत, वही मंथ एंड, फिर अगला हफ्ता, फिर रिपर्चेज, लॉयल्टी, फिर दस का दम, फिर ये सालों से, अट्ठाईस साल से यही चल रहा है। Repeat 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 repeat. इसी बीच में आपको रिपीट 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 करने वाले लोग मिल जाएंगे। कंसिस्टेंसी को बनाए रखो, एक्शन में कंसिस्टेंसी रखो, थॉट्स में परसिस्टेंस रखो, जीत जाओगे। And then finally comes S से आता है सिस्टम इज एवरीथिंग. कोर बनना है तो कोर बनना है, सौ बीवी करना है तो सौ बीवी करना है।
दिन में एक प्लान दिखाना है तो एक प्लान दिखाना है, दस दस रिटेल कस्टमर बनाने हैं तो दस रिटेल कस्टमर बनाने हैं। बुक रीड करनी है, वीडियो सुननी है तो सुननी है। फोर टू का वन करना है, यानी हफ़्ते में एक परिवर्तन अटेंड करना है। अगर ऑफलाइन की बात करें तो महीने के चार परिवर्तन अटेंड करने हैं, दो ट्रेनिंग अटेंड करनी है, एक सेमिनार अटेंड करना है। ऑनलाइन की बात करें तो हफ़्ते में चार मीटिंग अटेंड करनी है, उसमें से दो ट्रेनिंग हो और एक एलडीपी हो। क्यों आपको लगता है? कोविड से चार साल हो गए, चार साल से हम लीप क्यों चला रहे हैं? मज़ाक के लिए? क्यों लीप पर रेगुलरली वही आपको हफ़्ते की पाँच मीटिंग मिलती है? क्योंकि जिसने एक कंसिस्टेंसी को मेंटेन कर लिया, एक सिस्टम सिस्टम आपको कुछ भी सिस्टम हो, एक पैटर्न कोई भी बना लो, पर उस पैटर्न पे लगातार टिके रहो टिके रहो टिके रहो टिके रहो। और सिस्टम का सबसे बड़ा पार्ट होता है कि कंपनी का कोई भी प्रमोशन आए, उसको खुदा मानो। उस उड़न खटोले पे, उस रेड कारपेट पर, उस अलादीन के कारपेट पर बैठ जाओ और वेव के साथ राइड करो। ये सबसे बड़ी जीत होगी आपकी। हफ़्ते में एक दिन ऑफ़िस जाओ, महीने में एक सेमिनार ज़रूर से अटेंड करो। हफ़्ते में एक दिन होम मीटिंग करो, डाउनलाइन की एक एक होम मीटिंग रोज करने की कोशिश करो, फुल टाइमर हो तो, पार्ट टाइमर हो तो उस हिसाब से टाइम के हिसाब से मैनेज करो। यही तो सिस्टम है। इसी सिस्टम को मानो, कभी नेगेटिव बातचीत नहीं करो, कोड ऑफ़ एथिक्स को कभी भी डिनाई नहीं करो, उसको कभी उससे उसके अपोजिट काम नहीं करो, और यही डुप्लीकेट करो, बस इसी में जीतते चले जाओगे। तो लीडरशिप डेवलपमेंट का लीडर्स आप याद रखिए। और फिर आता है success is a life time journey. ये श्रीलंका सात महीने के लिए आया है, पर सक्सेस लाइफ टाइम जर्नी है। अपने रिलेशंस बनाओ, अभी रिलेशन नहीं बिगाड़ने, किसी से भी रिश्ता नहीं बिगाड़ना है कि अरे तू ये नहीं कर रहा, तू वो नहीं कर रहा। बहुत ज़रूरी है इस समय कि हम और रिश्तों को मज़बूत कर ले। मैं आपको बताऊँ श्रीलंका आपको क्या देके जाएगा, तूफ़ान आपको क्या देके जाएगा मुझे नहीं पता, बट इस समय आप अपने आप को कैसे कंडक्ट करोगे डिसाइड करेगा कि आपके पास लोग कैसे रहेंगे। आप उन लोगों के साथ हमेशा के लिए, ज़िंदगी भर के लिए हो जाओगे या ज़िंदगी भर के लिए उनको खो दोगे। तो जब ये प्रमोशन आया है, लोगों के लिए सब कुछ कर गुजरने को तैयार हो जाओ। वो बंदा क्वालिफाई करेगा या नहीं करेगा वो उसको पता होगा कि मेरे अपलाइन ने सिंसियरिटी दिखाई, मेरे अपलाइन ने कोई कसर नहीं छोड़ी। तो ये वक्त दिल जीतने का वक्त है। इस समय आपके लोग मोटिवेटेड हैं, आप उनके लिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं उतना कीजिए, लर्न कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और एंजॉय कीजिए। और फिर बात आती है masterpiece is waiting for you. ये जो आर्ट है ना, सक्सेस का जो आर्ट है ना, ये मास्टरपीस बनाता है। मैं मोदी केयर की मास्टरपीस हूँ, अल्पेश जी मोदी केयर के मास्टरपीस हैं, नीना जी मोदी केयर की मास्टरपीस हैं, हमारे सारे लीडर्स जो है वो मोदी केयर के मास्टरपीस हैं। आप भी मास्टरपीस बन सकते हो, आपका भी टाइम जोन आगे खड़ा है। इस बात को याद रखिए, मैं बार बार कह रही हूँ आजकल कहते हैं ना मेरा नंबर आएगा, मेरा वक्त भी आएगा, मेरा वक्त भी आएगा, वक्त कभी नहीं आता। वक्त तो अच्छा हमारा अपनी जगह पे खड़ा ही है, हमें चल करके उसके पास तक जाना होता है। तो आपका टाइम जोन आपका इंतज़ार कर रहा है, वो मास्टरपीस का शेल कहीं खड़ा है, आपको बस उसके अंदर घुसना है। उसके लिए इन स्किल्स को आपको पॉलिश करना है। ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि मेहनत कीजिए, खुद को तराशिए। तराश किए बिना काम नहीं चलेगा, खुद को तराशिए।
और जीतते चले जाइए, जीतते चले जाइए, जीतते चले जाइए। Practice कीजिए, लर्न कीजिए, लर्न कीजिए, Practice कीजिए, रिपीट कीजिए, लर्न कीजिए, Practice कीजिए, अपने लिए कीजिए, अपने डाउनलाइन के लिए कीजिए। भले एक तूफान आए, भले श्रीलंका आए, भले स्विट्जरलैंड आए, हमें करना यही है। हमें इन Toofani Skills पर काम करना है, डेली बेसिस पे काम करना है। कोई और शॉर्टकट नहीं है, कोई और तरीका नहीं है। इस समय भी भटक करके फोकस अपना चेंज नहीं करना है, करना यही है। सेलिंग करनी है, शेयरिंग करनी है, विजन शेयर करना है, ड्रीम पे काम करना है, लिस्ट पे काम करना है, इनविटेशन पे काम करना है, प्रेजेंटेशन पे काम करना है, और अपने लीडर्स के लीडरशिप डेवलपमेंट पर, खुद के डेवलपमेंट पर और लीडर्स के डेवलपमेंट पर काम करना है। तो फोकस, वो जो हड़बड़ाहट है उस हड़बड़ाहट को कम कीजिए, फोकस कीजिए और इन्हीं चीजों पर वापस उतर जाइए। तो बस आज मुझे इतना ही कहना है। फिर मिलेंगे, फिर किसी नए मॉड्यूल के साथ मिलेंगे। आपको ये पीपीटी हम दे देंगे। अपनी टीम को ज्यादा से ज्यादा लोगों को तैयार कराइए। फुल डे वर्कशॉप रखिए अपनी टीम्स में, जितनी जल्दी हो सकता है अपनी टीम की फुल डे वर्कशॉप कीजिए और इन स्किल्स पे Practice कराइए लोगों की। ज्यादा ज्यादा नहीं सिखाना है, थोड़ा ही थोड़ा सिखाना है, पर वो सिखाना बहुत जरूरी है। सो आर यू रेडी? तैयार हैं? आज के लिए इतना ही काफी। Over to you Ruchika ji.
Thank you, thank you so much ma'am. Ma'am आपने जिस तरीके से बताया ना, पूरा Session मैंने पूरे अच्छे से अटेंड किया और कहीं कहीं समझ में भी आया कि आप मतलब मैं खुद कहाँ गलती कर रही हूँ, कहाँ पर हम जहाँ हम नहीं आगे बढ़ पा रहे, कहाँ अटक रहे हैं। तो I hope बहुत सारे लीडर्स को ये चीज समझ में आई होगी कि कहाँ छोटी छोटी गलतियां हम करते हैं जिसकी वजह से हमारी सक्सेस एक हर्डल बन जाती है। तो हम उन हर्डल्स को बहुत इजीली पास कर सकते हैं।
कुछ, कुछ रुचिका जी, रुचिका जी कुछ है ना हमारे साथ लीडर्स, GRDD लीडर्स हैं। मैं एक दो GRDD लीडर से बात करना चाहूंगी।
जी
जो GRDD लीडर्स हैं प्लीज अपना नेम चेंज कीजिए, अपने नेम के आगे जरा है ना अपना वो लिख लीजिए टाइटल, तो हम है ना उनसे बात करना चाहेंगे।
हमारे साथ मैम शायद विनोद बारिक जी हैं।
अच्छा ठीक है, तो विनोद जी को हाईलाइट कीजिए। हाँ जी विनोद जी, प्लीज आपको सुनना चाहेंगे।
मैम नमस्कार, good morning.
आप, आप क्या कर रहे हैं इसके लिए बताइए सर। गुड मॉर्निंग के मॉर्निंग।
Good morning morning ma'am. Actually अभी लास्ट छह सात दिनों से एक्टिविटी बहुत बढ़ गया है और uh, मेरा पर्सनल थिंकिंग ये मैडम, मेरा अभी आठ साल कंटिन्यू चल रहा है इस बिजनेस में और इस आठ साल का अनुभव से मैं ये बता सकता हूँ कि ये जो तूफान कंपनी ने लॉन्च किया है ये आने वाले नेक्स्ट चार पांच साल तक हमें मदद करेगा अगर हम इसको सही तरीके से बिल्ड करेंगे।
यस, बिल्कुल
और उसके लिए हम तैयार मैडम हैं, पूरे टीम से वन टू वन बैठकर लिस्ट निकाल रहे हैं और पर पर्सन हम बात कर रहे हैं। लगभग सौ से ज्यादा लोगों का लिस्ट हमारे पास अभी है, मगर हमारा तैयारी ये है कि डेढ़ सौ से हमारा ये नंबर कैसे क्रॉस हुए, वन हंड्रेड फिफ्टी वन हमारा टारगेट रखकर हम आगे बढ़ रहे हैं मैडम।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आई एम सो हैप्पी। सही कर रहे हैं, आपने नंबर भी सही ले लिया है और बहुत मोटिवेशनल आप हैं ही। बस इरादे के साथ जुट जाइए और ये काम करते चले जाएँगे, होता चला जाएगा। फैंटास्टिक, बहुत बढ़िया। हमारे साथ हेमलता जी हैं। हेमलता जी, अवनी जी, जरा देखिए कौन है हमारे साथ, है ना। आप एक व्यक्ति जब है ना अपना टेस्टिमोनियल कर रहा है तो आप अगले को है ना रुचिका जी हाईलाइट कर लीजिए। हेमलता जी, आप लीडर्स प्लीज अपनी वीडियो ऑन कीजिए अगर आप चाहते हैं तो, हमसे कुछ बात करना, कुछ कहना चाहते हैं, टीम को इंस्पायर करना चाहते हैं तो। तेजल जी हैं हमारे साथ,
Ma'am Delhi Rao ji,
अमृता, अमृता प्रीत जी हैं हमारे साथ,
ma'am Delhi Rao ji को मैंने स्पॉटलाइट किया है।
ठीक है।
Yes ma'am, good Modicare morning ma'am. ये जो मैं ठीक हूँ मैम, मैं दिल्ली रहा हूँ, पुणे से हूँ, प्रमोद आचार्य सर का टीम से हूँ।
नमस्कार सर, कैसे हैं आप? हाँ जी सर, हाँ जी सर,
हाँ, मैम ये जो ऑफर श्रीलंका का जो स्टार्ट हुआ है, इतना अच्छे से इसका मूवमेंटिंग हो रहा है पूरा। हमने आ, फील्ड में उतर के जिस दिन लॉन्च हुआ है उसी दिन से फील्ड में उतर के बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आ रहा है, एक्शन भी बहुत अच्छे से इसका हो रहा है। और इसका साथ में मुझे मे, मेरा टीम से जो है श्रीलंका के लिए थर्टी सिक्स लोगों को मैंने ऑलरेडी लिस्ट बना दिया है और तैयारी भी कर दिया है। तो उसी तरह आपकी जो हर क्लास में हमें इतना अच्छा सीखने के लिए मिल रहा है और मेरे सारी टीम को लेके मैं इस सेशन में बिठा के मैं सीख रहा हूँ और डेली एक्शन मोड पे जा रहा हूँ मैम। मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ थर्टी सिक्स लोगों को श्रीलंका में फिलहाल मैंने लिस्ट बना दिया हूँ और सब एक्शन मोड पे भी है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपने सबको उनका चार्ट दे दिया कि उनको क्या करना है?
Thank you.
वन टू ऑल को उनका चार्ट दे दीजिए, option one, option two, option three की भैया इस इस महीने ये ये करना है, तो लोगों के पास क्लियर इंस्ट्रक्शन होंगे तो काम आसान हो जाएगा।
Yes yes ma'am, yes ma'am, thank you ma'am.
चलिए फैंटास्टिक, मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही काफी है। रुचिका जी आप कुछ कह रही थी, please over to you.
Thank you, thank you ma'am. Ma'am बस मैं यही बोल रही थी कि आज आपने जो सिखाया है ना हम लोगों को, सीरियसली मतलब, अ, दिल से थैंक यू आपका हम सबकी तरफ से। इतने 10 बजे से लेके 11 बजे तक आप रात में बैठी हैं हमारी सक्सेस के लिए, और सीरियसली कहूँ तो आपको तो जरूरत भी नहीं है इस पैसे की, इस मान सम्मान की, आपके पास तो वो सब कुछ है जो एक इंसान को चाहिए, लेकिन आप सिर्फ हमारी सफलता के लिए इतनी रात में बैठी हैं और हमें सिखा रही है। तो डेफिनेटली मैम हम आपकी जो इस मेहनत को बिल्कुल जाया नहीं होने देंगे, बिल्कुल दिल से पूरी मेहनत करेंगे और आपको सफल होकर दिखाएँगे। Thank you so much ma'am.
Fantastic, fantastic, my pleasure, all the very best, see you.
तो दोस्तों कल का सेशन मिस नहीं करना है। राजू टी जी का हमारा एलडीपी है और बहुत अच्छा सिखाते हैं। हर लीडर में कुछ अलग खास बात होती है दोस्तों, बस उस खास बात को सीख लेना है, किसी भी सेशन को मिस नहीं करना है। थैंक।